Hello everyone, welcome to study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा ओडिशा राज्य के करंट अफेयर पूरे सात महीनों के, यानी जनवरी से लेकर अब तक के जुलाई के एंड तक के ओडिशा के डिटेल्ड करंट अफेयर हम इस वीडियो में स्टडी करेंगे। ओडिशा के करंट अफेयर शुरू करने से पहले एक दो इंपॉर्टेंट बातें मैं आपके साथ करना चाहता हूं। लास्ट ईयर मैंने ओडिशा का एक वीडियो बनाया था करंट अफेयर का, और जब मैंने वो बनाया बहुत सारे बच्चों ने रिक्वेस्ट की थी कि ओडिशा के करंट अफेयर भी आप पढ़ाइए, तो मुझे लगा कि ठीक है, कुछ पाँच दस हज़ार लोग देख लेंगे उसे, पाँच दस हज़ार बीस हज़ार व्यूज़ आ जाएंगे। वो वीडियो आज मैंने खोल के देखा सुबह, तो उस पर सोलह लाख व्यूज़ हैं, वन पॉइंट सिक्स मिलियन व्यूज़ उस पर आए हुए थे। फिर मैंने दूसरे वीडियोज़ खोल के देखे जो मैंने उड़ीसा के बनाए थे, तो एक मैंने जून टू दिसंबर का बनाया था दो हज़ार इक्कीस का, उस पर भी व्यूज़ ऑलमोस्ट वन सेवेंटी फाइव पौने दो लाख व्यूज़ थे। और एक पूरे साल का मैंने फिर कंपाइलेशन डाल दिया था, उस पर भी ढाई लाख से ज़्यादा व्यूज़ थे। तो उड़ीसा के सभी स्टूडेंट्स ने, व्यूअर्स ने मुझे इतना ज़्यादा प्यार दिया है ओवर द इयर्स कि वो शब्दों में बता पाना बहुत मुश्किल है। इसीलिए उड़ीसा के करंट अफेयर जब भी मैं बनाता हूँ तो वो मेरी प्रायोरिटी रहते हैं। अभी मैंने बस दो या तीन स्टेट के ही कंपाइलेशन शुरू किए हैं, तो उनमें सबसे पहले मैं उड़ीसा के ही बना रहा हूँ। शुरू के जो दो तीन स्टेट्स हैं उनमें उड़ीसा है। So it is always one of my priorities. Odisha के करंट अफेयर मैं आपको इंग्लिश में पढ़ाऊंगा, जैसे हमेशा से पढ़ाता आया हूं, यानी मैं समझाऊंगा आपको आ, हिंदी में, लेकिन जो स्क्रीन पर लिखी हुई लैंग्वेज होगी वो इंग्लिश होगी। ठीक है, तो चलन तो शुरू करीबा ये वीडियो। और मैं आपको वीडियो शुरू करने से पहले ये बता देता हूं कि मैं एक अनुभवी करंट अफेयर्स टीचर हूं, मुझे सेवन इयर्स का एक्सपीरियंस है। दो हज़ार पंद्रह में जब मैंने करंट अफेयर पढ़ाने शुरू किए थे तो मैं यूट्यूब पर पहला टीचर था जिसने करंट अफेयर पढ़ाने शुरू किए थे एक ऑर्गेनाइज तरीके से। और अब मेरा एक पेड कोर्स आता है, अब मैं यूट्यूब पर नहीं पढ़ाता हूँ। हाँ, स्टेट करंट अफेयर मैं सारे यूट्यूब पर फ्री डालता हूँ सबके लिए, लेकिन मैं daily current affair different exams के लिए पढ़ाता हूँ, जैसे banking exam, SSC, railways, state PCS etcetera, defence exam, teaching exam. तो अगर आप मुझसे डेली करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं तो मेरा कोर्स अवेलेबल है हमारी मोबाइल ऐप पर। इसका प्राइस है एक साल का वन थाउजेंड रुपीज़ ओनली। और आप बड़ी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, अगर आप लैपटॉप या डेस्कटॉप पर देखना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं कि आपको अपने आप को लिमिट करना है मोबाइल स्क्रीन तक, आप बड़ी स्क्रीन पर भी उसको देख सकते हैं। उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट पर जाना होगा study I Q dot com, वहाँ पर आपको सारी डिटेल मिल जाएंगी। ये अगर कोर्स खरीद आप खरीदना चाहते हैं तो इसका जो लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में डलवा दिया है। अब हम आते हैं अपने अगले सवाल पर। अभी अभी एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल है जिसका उड़ीसा से लॉन्च किया गया था, पृथ्वी टू। आपको बताना है कि जो पृथ्वी टू है इसकी रेंज कितनी है, और ये एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल है।
जब हम मिसाइल को सरफेस से लॉन्च करते हैं और वो सरफेस पर ही हिट करती है तो उसे हम सरफेस टू सरफेस मिसाइल बोलते हैं। अगर हम उसे आसमान में लॉन्च करते हैं सरफेस से तो सरफेस टू एयर। और अगर हम मान लीजिए एक एयरक्राफ्ट से दूसरे एयरक्राफ्ट को डिस्ट्रॉय करने के लिए कोई मिसाइल छोड़ रहे हैं तो हम एयर से ही छोड़ रहे हैं और एयर पर ही जा रही है वो, तो air to air, right, that is the difference. और इसको याद करने की भी आपको एक बड़ी अच्छी मैं ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। तो पृथ्वी टू की जो रेंज है वो कितनी है, वो है 350 किलोमीटर। तो आंसर है ऑप्शन बी। और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मिसाइल है, इंडिजिनसली डेवलप्ड है, यानी हमारी देसी मिसाइल है, और हमने ये integrated guided missile development programme के थ्रू बनाई थी। तो पहले मैं आपको ये बता देता हूं ये IGMDP क्या है। देखिए, integrated guided missile development programme APJ Abdul Kalam ने स्टार्ट किया था। इसमें हमने पांच मिसाइल बनाई थी जिन्हें हम पटना बोलते हैं, ठीक है। तो P से हो गया पृथ्वी, A से हो गया अग्नि, T से हो गया त्रिशूल, N मतलब नाग और A मतलब आकाश। अब इनमें याद कैसे रखें कि कौन सी क्या है। देखो नाग तो बड़ा आसान है क्योंकि नाग एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, और हमारे पास जो टैंक वाली मिसाइल होती हैं उनको हम इस कैटेगरी में नहीं देखते कि वो सरफेस टू सरफेस है, सरफेस टू एयर है, क्या है। तो जो नाग है वो एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। और कौन कौन सी हमारे पास एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है? हमारे पास हेलिना है, हमारे पास ध्रुवस्त्र है और एक संत मिसाइल है। तो ये सारी टैंक को डिस्ट्रॉय करने के काम आती हैं। अब बची पृथ्वी अग्नि। पृथ्वी और अग्नि दोनों सरफेस टू सरफेस मिसाइल हैं, ठीक है, दोनों, पृथ्वी भी और अग्नि भी। अब बची त्रिशूल और आकाश, ये दोनों हैं surface to air missile, surface to air missile, clear. और ये याद रखने की एक ट्रिक भी आपको मैं बता देता हूं, त्रिशूल और आकाश को कैसे याद रखें। आप ऐसे इमेजिन करिए कि एक त्रिशूल है, आप जानते हैं भगवान शिव का एक अस्त्र होता है त्रिशूल, जो उनके हाथ में रहता है। तो त्रिशूल जब आप देखेंगे तो वो धरती पर लगा हुआ होता है कहीं पर, लेकिन वो इशारा कहाँ करता है, आसमान की तरफ वो पॉइंट करता है। तो यानी कि रखा तो वो सरफेस पे हुआ है, लेकिन इशारा आसमान यानी आकाश की तरफ करता है, राइट। तो त्रिशूल और आकाश ये दोनों हो गई सरफेस टू एयर। ये इसको याद रखने की ट्रिक है। और दो तीन मिसाइल और हैं, जैसे प्रहार है, प्रलय है, ये सब सरफेस टू सरफेस मिसाइल हैं। प्रहार, प्रलय और पृथ्वी, ये तीनों जो पीपीपी, ये सारी सरफेस टू सरफेस हैं। और पृथ्वी मैंने आपको यहां पे बात की जो वो पृथ्वी टू है, तो पृथ्वी भी तीन है, पृथ्वी वन, पृथ्वी टू, पृथ्वी थ्री, सब एक जैसी हैं, बस उनकी रेंज में फर्क आ जाता है। जब हम मिसाइल के बड़े वेरिएंट बनाते हैं, जैसे मान लो कोई मिसाइल है एबीसी, अगर उसका हम वेरिएंट देखेंगे ABC one, ABC two, ABC three, तो मतलब इसकी जो रेंज है वो बढ़ती जाएगी। इसी तरह से अग्नि है, अग्नि वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो जो अग्नि सिक्स है उसकी रेंज अग्नि वन से ज्यादा होगी, ठीक है, लगातार बढ़ती जाएगी, ये ध्यान रखिए। तो ये मिसाइल किसने डिजाइन और डेवलप करी है? डीआरडीओ, डीआरडीओ ने डेवलप करी है ये पांचों, जिन्हें हम पटना बोलते हैं, ठीक है। और जो मिसाइल के लॉन्च होते हैं वो हम कहां से करते हैं? वो हम ओडिशा में चांदीपुर से करते हैं। हम मिसाइल को हमें हमेशा एक अच्छी कंडीशन में रखते हैं, तो उनकी ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस को चेक करने के लिए हम उसको चेक करते रहते हैं। तो चांदीपुर एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, ये बालासोर में आता है, बालासोर डिस्ट्रिक्ट में आता है चांदीपुर। एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको बताता हूं, कई बार आप एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड भी सुनेंगे, यहां से भी हम कई सारे लॉन्च करते हैं space launches. APJ Abdul Kalam island को पहले व्हीलर आइलैंड बोलते थे और ये भद्रक डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, या जो चांदीपुर है जहां से हम मिसाइल को टेस्ट फायर करके देखते हैं वो कहां पर है, तो वो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में है। चांदीपुर बालासोर में है और एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड जो है वो भद्रक डिस्ट्रिक्ट ऑफ ओडिशा में आता है। आइए अगले सवाल पे आते हैं। ओडिशा की कौन आ, लड़की है, ये पहली इंडियन है जो एक प्रोफेशनल के पॉप आर्टिस्ट बनी है। ये जो के के पॉप होता है ये साउथ कोरिया का बहुत ही स्पेशल म्यूजिक होता है। के पॉप आर्टिस्ट बनना आसान नहीं है और ये 18 साल की है सिर्फ, और इनका जो नाम है वो है श्रेया लंका। तो श्रेया लंका जो है ये एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम में। वैसे श्रेया लंका से मुझे याद आया, एक आपने एक वुमेन है, उनका नाम सुना होगा, सेस्मिता लंका। ये मैंने लास्ट ईयर पढ़ाया था उड़ीसा के बच्चों को। सेस्मिता लंका न्यूज में क्यों आई थी आप जानते हैं? थोड़ा दिमाग पे जोर डालिए, क्योंकि इन्हें यूएन की तरफ से एशिया एनवायरमेंटल एनफोर्समेंट अवार्ड मिला था और ये पहली इंडियन है जिन्हें United Nations Asia environmental enforcement award मिला था। खैर अब ये क्वेश्चन पुराना हो गया है, लेकिन मैं चाहता हूं कि जिन लोग जिन लोगों ने भी कुछ अचीव किया है हम उनके नाम को आसानी से ना भूलें, इसलिए मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूं सेस्मिता लंका के बारे में। लेकिन यहां पे आंसर है श्रेया लंका, और हो सकता है एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए श्रेया लंका और सेस्मिता लंका दोनों आपको ऑप्शन में दे दे।
ओडिशा की कौन सी पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विस है जिसे यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड मिला है? क्योंकि इसने जेंडर रेस्पॉन्सिव पब्लिक सर्विसेज को प्रमोट किया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीव करने के लिए। तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मो बस सेवा। मो बस सेवा। और ये मो बस सेवा इतनी खास क्यों है, मतलब इतना स्पेशल क्या है मो बस के बारे में? देखो, सबसे पहली बात तो ये एनवायरमेंट फ्रेंडली बसेज हैं, ठीक है। दूसरी बात ये, इनमें जो कंडक्टर होती हैं वो महिलाएं होती हैं पूरी तरह से, तो इसलिए ये काफ़ी जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करती हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। इनमें सीसीटीवी लगे होते हैं, इनमें जीपीएस वगैरह जो कनेक्टिविटी होती है वो होती है, पूरी तरह से सेफ होती हैं। तो ये जो बसेज हैं इनको मिला है UN public service award United Nation से अभी अभी। और बहुत ही ज़्यादा ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये पूछ सकते हैं कि ओडिशा सरकार की कौन सी चीज़ है जिसे यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड मिला है। अभी अभी एमएसएमई अवार्ड आए, राइट। आपको पता है कि एमएसएमई जो डे होता है वो भी अभी हमने मनाया था। तो सबसे पहले तो ये बताइए कि जो एमएसएमई डे है हमने वो कब मनाया, राइट। तो हमने वो 27 जून को मनाया था। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जून को हमने एमएसएमई डे मनाया और उस दिन प्रधानमंत्री मोदी ने अवार्ड दिए थे, नेशनल एमएसएमई अवार्ड। तो उनमें भारत के जो राज्य हैं वो एमएसएमईज को कितना प्रमोट करते हैं, कितना डेवलप करते हैं, उनमें अपने कंट्रीब्यूशन के लिए जो अवार्ड दिए गए उनमें ओडिशा का क्या रैंक है पूरे इंडिया में। तो मैं आपको जान के खुशी होगी कि पूरे इंडिया में ओडिशा नंबर वन था। मैं आपको दिखा देता हूं, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन, सबसे अच्छा contribution for the promotion and development of MSME sector, वो उसमें फर्स्ट प्राइज ओडिशा सरकार को मिला। तो ये तो बात हुई स्टेट लेवल पे कि भाई स्टेट नंबर वन कौन सा रहा। अगर आपसे पूछें डिस्ट्रिक्ट, तो उसमें तमिलनाडु का विरुधुनगर पहले नंबर पे रहा, राजस्थान का करौली दूसरे नंबर पे, और ओडिशा का कालाहांडी जो वेस्टर्न ओडिशा में आता है कालाहांडी, इसको थर्ड प्राइज मिला। तो स्टेट के विद रेस्पेक्ट ओडिशा नंबर वन रहा, लेकिन डिस्ट्रिक्ट की जो रैंकिंग आई थी उसमें कालाहांडी नंबर तीन पे रहा। और बैंक्स की भी एक लिस्ट आई थी, तो एमएसएमईज को इंडिया में सबसे अच्छा प्रमोट किया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। ये क्लियर है आपको? और हमारे एमएसएमई मिनिस्टर कौन है जानते हैं आप? इनका नाम है नारायण राणे। इवन आपने केवीआईसी का नाम सुना होगा, खादी और ग्राम उद्योग आयोग, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं Khadi and village industries commission. तो केवीआईसी भी मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंदर के अधीन ही काम करता है।
मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने ऑर्गेनाइज किया नेशनल मिनरल कांग्रेस और field visit of coal gasification plant of JSPL in Odisha. तो आपको बताना है कि ये ओडिशा के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है कोल गैसिफिकेशन प्लांट जेएसपीएल का। ये अंगुल में आता है ओडिशा में, ध्यान रखिए अंगुल में आता है। और हमारा एक, एक मिनिस्ट्री है जो कोल के लिए, उसके मिनिस्टर कौन है? प्रहलाद जोशी। ये हमारे मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स भी हैं और कोल और माइनिंग के लिए भी मिनिस्टर यही हैं, राइट। और अगर मैं आपसे पूछूं कि ओडिशा में जो माइंस हैं वो कौन सी हैं, अगर आपसे ये पूछा जाए कि क्या ओडिशा में कोई इंपॉर्टेंट माइंस हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, खास तौर पे मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे कोल माइंस की, तो कोल क्या ओडिशा में होता है? देखो जो कोल होता है वो मेनली झारखंड, जो दामोदर वैली वाला एरिया है वहां पे सबसे ज्यादा होता है कोल। ओडिशा में भी कोल है, नो डाउट कोल के डिपॉजिट्स हैं, काफी ज्यादा हैं। तो कोल के जो डिपॉजिट्स हैं वो कहाँ पे हैं ओडिशा में, ये आपको बताना है। तो ओडिशा में सबसे ज्यादा जो कोल होता है वो तलचर में होता है। इनफैक्ट जो रानीगंज कोल्डफील्ड है, रानीगंज कोल्डफील्ड कहाँ पे है आप जानते हैं? वेस्ट बंगाल में। तो रानीगंज कोल्डफील्ड के बाद कहते हैं कि सबसे ज्यादा जो कोल है वो तलचर में ही है। यहाँ पे चौबीस हजार मिलियन टन के कोयले के भंडार हैं। Is it understood? And of course और बहुत सारी चीजें हैं जो उड़ीसा में होती हैं। आपको आयरन ओर के बारे में पता होगा। इनफैक्ट अगर आप टोटल मिनरल्स की बात करें तो उसमें उड़ीसा नंबर वन है। मिनरल प्रोडक्शन की अगर आप बात करेंगे तो उसमें उड़ीसा नंबर वन है इंडिया में। और बहुत सारे ऐसे इंडिया में मिनरल्स हैं जिनके प्रोडक्शन में उड़ीसा पूरे इंडिया में नंबर वन है। I hope that is understood. कौन कौन से हैं दो चार बताऊं आपको। जैसे बॉक्साइट, इंडिया का इंडिया का 76% जो बॉक्साइट है वो उड़ीसा से आता है। क्रोमाइट ऑलमोस्ट 100% इंडिया का जो क्रोमाइट है वो उड़ीसा से आता है, राइट। फिर आयरन ओर, इंडिया का 51% आयरन ओर उड़ीसा से आता है, उसमें उड़ीसा नंबर वन है। मैंगनीज में उड़ीसा नंबर दो पे है मध्य प्रदेश के बाद, ठीक है, मैंगनीज में उड़ीसा नंबर टू पे है। इसके अलावा उड़ीसा में और भी चीज़ें हैं जिनके भंडार काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है, लेकिन ये दो तीन जो हैं वो हर बार एग्जाम में रिपीट होती हैं, तो ये मैंने आपको बता दिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ओडिशा में कितने विलेजेस ऐसे हैं जो ओडीएफ प्लस स्टेटस को अचीव कर चुके हैं? ये रैंकिंग आई है स्वच्छ भारत मिशन की। एक चीज है जिसमें ओडिशा काफी पीछे चल रहा है और वो है ओडीएफ प्लस, अपने गांव को वो बनाने में काफी पीछे चल रहा है। इनफैक्ट ओडिशा की अगर मैं बात करूं तो वहां पे सिर्फ 0.27% विलेजेस हैं। ओडिशा में जितने भी विलेजेस हैं उनके सिर्फ 0.27% विलेजेस हैं जो ओडीएफ प्लस स्टेटस को अचीव कर चुके हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूं कि ओडीएफ में और ओडीएफ प्लस स्टेटस में क्या फर्क होता है। देखो, पूरा इंडिया ओडीएफ हो चुका है ऑलरेडी। ओडीएफ मतलब ओपन डिफिकेशन फ्री, यानी खुले में शौच मुक्त। ये तो इंडिया ऑलरेडी पहले हो चुका है। अब मैं बात करता हूं ओडीएफ प्लस। ओडीएफ प्लस मतलब ये होता है कि ओपन डिफिकेशन फ्री तो है ही, और साथ में जितने भी पब्लिक टॉयलेट्स हैं वो फुल्ली फंक्शनल हैं। कई बार क्या होता है कि जो टॉयलेट हैं उतने अच्छे नहीं होते, उतने साफ नहीं होते, उतने ऑपरेशनल नहीं होते, फंक्शनल नहीं होते। लेकिन ओडीएफ प्लस का मतलब ये होता है कि वहां पे सारे लोग टॉयलेट्स को यूज करते हैं, यानी कोई भी खुले में शौच मुक्त शौच नहीं कर रहा, खुले में टॉयलेट वगैरह नहीं कर रहा। तो ओडीएफ तो है ही, लेकिन साथ में जितने भी पब्लिक टॉयलेट हैं वो फुल्ली फंक्शनल है। अगर ऐसा है तो फिर हम उसे ओडीएफ प्लस बोलते हैं। तो इस मामले में इंडिया का नंबर वन राज्य तेलंगाना है, राइट। ओडिशा सोलहवें नंबर पे चल रहा है और जैसा मैंने बताया ओडिशा में सिर्फ 0.27% ही villages ODF plus status achieve किया है उन्होंने। तेलंगाना में देखिए 96% विलेजेस जो हैं, 96% से भी ज्यादा वो ओडीएफ प्लस बन चुके हैं। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि तेलंगाना ही आगे जाके पहला इंडिया स्टेट होगा जो ओडीएफ प्लस स्टेटस को अचीव करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अभी अभी एक इंपॉर्टेंट रैंकिंग आई है और ये भारत सरकार की रैंकिंग है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को लेकर। तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट क्या होती है ये आप जानते हैं, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम। ये 10 सितंबर 2013 को आया था नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट। हम इसमें ऐसे याद रखो, थ्री टू वन, तीन रुपए किलो चावल यानी राइस, दो रुपए किलो वीट और एक रुपए किलो जो दूसरे सीरियल्स हैं वो गरीब परिवारों को देते हैं, ठीक है, तो जिससे वो अपना गुजारा कर सकें। कितना देते हैं ये? क्या वो अनलिमिटेड ले सकते हैं ये? नहीं, अनलिमिटेड नहीं ले सकते, तो उसमें लिमिट होती है। अब दो तरह के गरीब परिवार होते हैं, एक होता है अंत्योदय अन्न अन्न योजना कैटेगरी में आता है जो, और एक होता है जो पीएचएच कैटेगरी में आता है जिसे बोलते हैं प्रायोरिटी हाउस होल्ड, और एक होता है एएवाई। एएवाई कैटेगरी में है तो बहुत ही ज्यादा गरीब परिवार होते हैं, अंत्योदय अन्न योजना कैटेगरी, इसमें उनको 35 केजी पर फैमिली पर मंथ मिलता है। 35 केजी पर फैमिली पर मंथ से ज्यादा वो नहीं ले सकते। और प्रायोरिटी हाउस होल्ड में उन्हें 5 केजी पर पर्सन पर मंथ मिलता है। यहाँ पे 5 केजी पर पर्सन है, यहाँ पे 35 केजी पर फैमिली है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। तो इतना मिलता है। और नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट पूरे इंडिया में लागू हो चुका है।
इसके लिए, इसको इंप्लीमेंट करने के लिए और अच्छा रहता है अगर one nation one ration card भी पूरे इंडिया ने अडॉप्ट कर लिया है अभी अभी, ये आप जानते होंगे। इंडिया में 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरी हैं, तो टोटल 36 स्टेट और यूनियन टेरिटरी सबने one nation one ration card को अप्लाई कर दिया है, इंप्लीमेंट कर दिया है। इसका मतलब यह है अगर आप उड़ीसा में रहते हैं और अगर आप भारत के किसी और राज्य में जाते हैं तो भी आपको वहां एनएफएसए का फायदा मिलेगा। अगर आपके पास राशन कार्ड है तो पूरे इंडिया में वो एप्लीकेबल होगा। इसको बोलते हैं one nation one ration card. अगर आपसे पूछें कि इंडिया में 36 स्टेट और यूनियन टेरिटरी में से मिला के कौन सा है, सबसे आखिर में किसने इसको इंप्लीमेंट किया है, तो वो है असम। ठीक है, असम इंडिया का 36 स्टेट प्लस यूनियन टेरिटरी मिला के है जिसने one nation one ration card को अभी अभी अपनाया है और अब इसी के साथ पूरा India one nation one ration card से जुड़ गया है। तो ओडिशा ने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को लागू करने में सबसे अच्छा परफॉर्म किया, तो ओडिशा वाज फर्स्ट, उत्तर प्रदेश जो था वो दूसरे नंबर पे था और आंध्र प्रदेश जो था वो तीसरे नंबर पे था। तो ये आपको ध्यान रखना है पूरा पूरा कि ओडिशा नंबर वन, ओडिशा ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को लागू करने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओडिशा का स्कोर, यूपी सेकंड था, आंध्रा नंबर तीन पे था। और अगर मैं छोटे राज्यों की बात करूं तो त्रिपुरा ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया, त्रिपुरा वाज नंबर वन। द्रौपदी मुर्मू ये पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है भारत की, ये कौन से ट्राइब से आती हैं? द्रौपदी मुर्मू से काफी क्वेश्चन आ सकते हैं। देखो पहली बात तो क्या द्रौपदी मुर्मू फर्स्ट वुमेन है जो भारत की प्रेसिडेंट बनी है? नहीं, दूसरी है। इनसे पहले प्रतिभा पाटिल भी रह चुकी हैं, सो ये दूसरी प्रेसिडेंट है जो वुमेन है। फिर इनकी ट्राइब है संथाल। संथाल ट्राइब ओडिशा के अलावा झारखंड, वेस्ट बंगाल और बिहार में पाई जाती है। ज्यादातर इन्हीं चार स्टेट्स में संथाल पॉपुलेशन है सबसे ज्यादा, ठीक है। और ये पहली ट्राइबल प्रेसिडेंट है, ये पक्की बात है। इनसे पहले कोई भी ट्राइबल मैन या वुमेन भारत का राष्ट्रपति नहीं बना है। और ये सेकंड वुमेन है प्रतिभा पाटिल के बाद जो भारत की राष्ट्रपति बनी है, और ये पंद्रहवीं प्रेसिडेंट है, ये भी ध्यान रखिए, ठीक है। अब इसमें और क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं? इसमें यह भी पूछ सकते हैं कि आ, कि जो द्रौपदी मुर्मू है ये चुनाव कहाँ से लड़ती थी? तो ये बीजेपी पार्टी से चुनाव लड़ती थी और दो बार ये उड़ीसा की विधानसभा में लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन जीती थी, इन्होंने विन किया था। कहाँ से? इनकी सीट का नाम है रायरंगपुर। तो उड़ीसा में एक जगह है रायरंगपुर, वहां से ये चुनाव लड़ती थी। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो ये जगह है रायरंगपुर ये कहाँ पर है, ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है, तो रायरंगपुर ये मयूरभंज में आता है। मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट जो है वहां पर आता है ये जगह, राय रंगपुर जो सीट है। और अगर आपसे ये पूछें कि जो द्रौपदी मुर्मू हैं इनका जन्म कहाँ पे हुआ था, तो क्या आप वो बता सकते हैं कि द्रौपदी मुर्मू का जन्म कहाँ पे हुआ था, वेयर वाज she born, ये भी पूछ सकते हैं। द्रौपदी मुर्मू का जो जन्म है वो उड़ीसा में हुआ था और वो मयूरभंज में ही हुआ था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी अभी हमने चांदीपुर से अग्नि फोर बैलिस्टिक मिसाइल को भी टेस्ट किया, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, इसका रेंज कितना है? अग्नि के डिपेंड करता है आप कौन सी अग्नि है, रेंज अलग अलग है उनके। जब पहली अग्नि आई थी तो ऑब्वियसली उसका रेंज बहुत कम था। अग्नि फोर का अप्रॉक्सीमेटली फोर थाउजेंड किलोमीटर है। यहाँ पे मैंने सब सबके रेंज लिख दिए हैं। तो अब हम अग्नि सिक्स जो है वो बना रहे हैं। अभी अग्नि सिक्स बन के तैयार नहीं हुई है, लेकिन उसका जो रेंज होगा ग्यारह से बारह हज़ार किलोमीटर के आसपास होगा, तो यानी कि हो सकता है अमेरिका भी वो पहुंच जाए। तो, तो अग्नि वन, अग्नि पी, ये पी वाली जो सीरीज है ये नई सीरीज है, ये जो प्राइम, अग्नि प्राइम और ये सब सीरीज आई है ये नई सीरीज है। फिर अग्नि टू, थ्री, फोर और फाइव। उड़ीसा भारत का पहला स्टेट है जिसने ओलंपिक वैल्यूज एजुकेशन प्रोग्राम को शुरू किया है, जिससे खिलाड़ी जो हैं उन्हें जल्दी से आइडेंटिफाई करके हम ओलंपिक्स में भेजें, उनको ग्रूम करें, प्रोडिजीज को जल्दी पहचानें। तो आपको ये बताना है कि ये ओडिशा में कितने स्कूल्स में लॉन्च किया जाएगा ओलंपिक वैल्यूज एजुकेशन प्रोग्राम। तो इसको अभी के लिए नब्बे स्कूल्स जो हैं उसमें लॉन्च किया गया है। कहां पर? भुवनेश्वर और राउरकेला। भुवनेश्वर और राउरकेला के नाइन्टी स्कूल्स में ये प्रोग्राम को लॉन्च किया जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, और इससे बत्तीस हजार बच्चों को फायदा होगा। लेकिन बाद में पायलट प्रोजेक्ट होने के बाद, पायलट मतलब होता है आप किसी भी स्कीम को पूरे राज्य में जो है शुरू करने से पहले आप उसे एक छोटी जगह पे शुरू करिए, जिससे आपको पता चल जाएगा उस स्कीम के इम्प्लीमेंटेशन में कोई कमी तो नहीं है। तो अभी भुवनेश्वर और राउरकेला के नब्बे स्कूल्स में ये स्टार्ट किया गया है और बाद में पूरे उड़ीसा में किया जाएगा। ठीक है, तो नाइन्टी स्कूल्स इज द आंसर. और ये लॉन्च किसने किया था? ये लॉन्च किया नवीन पटनायक ने। इनमें से कौन सा फेस्टिवल है जो उड़ीसा में सेलिब्रेट किया जाता है जिसमें भगवान शिव और जो पार्वती देवी हैं उनकी मैरिज को हम याद करते हैं, उसको सेलिब्रेट करते हैं? तो इस फेस्टिवल का नाम है शीतल षष्ठी फेस्टिवल। ये एक हिंदू फेस्टिवल है उड़ीसा स्टेट का, और इसमें हम लॉर्ड शिवा और गॉडेस पार्वती की जो मैरिज है उसको हाईलाइट करते हैं। शीतल षष्ठी कब मनाया जाता है ये? ये ज्येष्ठ मंथ होता है, शुक्ल पक्ष में सिक्स्थ डे पे मनाया जाता है। और ये माना जाता है कि लॉर्ड शिवा रिप्रेजेंट करते हैं समर्स की जो स्कॉर्चिंग हीट होती है, जो गर्मी होती है, और वहीं पे जो माता पार्वती हैं वो जो पहली बारिश होती है उसको रिप्रेजेंट करती हैं। यानी कि गुड मानसून का ये एक तरह से फेस्टिवल है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। अंडरस्टूड? ये फेस्टिवल, अब जैसे जब ये फेस्टिवल होता है तो एक संबलपुर कार्निवल भी मनाया जाता है, तो ये उसी एरिया का मेनली फेस्टिवल है। ओडिशा की जो वुमेन्स टीम है उन्होंने twelfth hockey India senior women's national championship को जीत लिया। ये कहाँ पर हुआ था और इन्होंने फाइनल में किसे हराया? इन्होंने कर्नाटका को फाइनल में हराया और ये हुआ था मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल में, राइट। और अगर आपसे पूछें कि जो men's senior national hockey championship हुई थी वो किसने जीती, तो वो हरियाणा ने जीती थी। यानी मेंस में नेशनल चैंपियन बना हरियाणा और वुमेन्स में नेशनल चैंपियन बना ओडिशा। और ये, ये टूर्नामेंट मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल में हुआ था। वैसे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन है, इसका हेडक्वार्टर लॉजेन में है और इसके नए चेयरमैन कौन बने हैं? सैफ अहमद। सैफ अहमद जो हैं ये इजिप्ट के पर्सन हैं, ठीक है। तो सैफ अहमद का नाम आपको नहीं भूलना है कि सैफ अहमद कौन है। Saif Ahmad international hockey federation के नए प्रेसिडेंट बने हैं। ओडिशा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, उन्होंने एक next generation cyber security operation centre का इनॉग्रेशन किया। ओडिशा में कहां पर यह एस्टेब्लिश किया गया है? Cyber security operation centre CSOC, तो ये कैपिटल भुवनेश्वर में किया गया है। और इसको किसने सेटअप किया है? ओडिशा का जो इलेक्ट्रॉनिक्स और IT department है उन्होंने इसको सेटअप किया है। आगे बढ़ते हैं। ओडिशा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, उन्होंने ओडिशा का जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है उसको दोबारा रिकॉन्स्टिट्यूट किया है। तो इसमें 21 मिनिस्टर हैं जिनमें 13 कैबिनेट मिनिस्टर हैं। आपको यह बताना है कि फाइनेंस मिनिस्टर कौन है। तो फाइनेंस मिनिस्टर का जो पद है वो दिया गया है मिस्टर निरंजन पुजारी को। तो आंसर है निरंजन पुजारी, वही है एक्चुअली पहले भी वही थे, तो थोड़ा सा कैबिनेट रिशफल हुआ है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे जो सारे जो मिनिस्टर्स हैं उनके बारे में बता दिया है। जैसे बहुत सारे मिनिस्टर पहले थे वो अब नहीं हैं, जैसे प्रताप जीना, अरुण कुमार साहू, सुशांत सिंह वगैरह अब ये नहीं है। जनरली वैसे अब क्वेश्चन आते नहीं है इतने ज़्यादा इन सब पे एग्जाम में कि मिनिस्टर्स या इनसे नहीं आते हैं ज़्यादा, लेकिन आप ये याद रख सकते हैं कि जो इंपॉर्टेंट मिनिस्टर हैं जैसे होम मिनिस्टर हैं या फाइनेंस मिनिस्टर हैं, कम से कम उनके नाम तो आपको पता होने चाहिए।
तो जो भी मिनिस्टर नए बने हैं एक बार उन पे आप नजर मार लेना, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी देख लेना, उतना काफी है। इसमें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आ सकता है, क्योंकि जो वुमेन है तो वुमेन मिनिस्टर्स कितनी हैं, तो वो पाँच हैं। ठीक है, पहले सिर्फ दो थी, अब पाँच हैं। और ये कौन कौन है और क्या क्या पोजीशंस हैं इनके पास, तो प्रामिला मलिक, क्योंकि वुमेन एमएलए पे क्वेश्चन मैंने देखे exam में आते हैं। प्रामिला मलिक ये एमएलए हैं बिंझरपुर से, और प्रामिला मलिक रेवेन्यू और डिजास्टर मैनेजमेंट की मिनिस्टर हैं। फिर उषा देवी हैं हाउसिंग और urban development minister. Tukuni Sahu हैं, तुकुनी साहू ये कॉमर्स, ट्रांसपोर्ट और वाटर रिसोर्सेज मिनिस्टर हैं, राइट। तो ये तो हो गई कैबिनेट रैंक की। फिर रीता साहू हैं, रीता साहू एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट है इंडिपेंडेंट चार्ज के साथ, टेक्सटाइल, हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट। और बसंती हेम्ब्रम है women and child development minister. तो ये पाँच है वुमेन मिनिस्टर अब, पहले दो थी अब तीन और नई बनी है। इन पे बस क्वेश्चन आ सकते हैं कि कितनी वुमेन है जो अब मिनिस्टर है, वो है पाँच। तो I hope ये क्लियर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी अभी फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने चौथा स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स दिया है। फूड सेफ्टी के मामले में ओडिशा की क्या रैंक है पूरे इंडिया में, तो मैं आपको रैंकिंग दिखा देता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओडिशा की एट्थ पोजीशन है फूड सेफ्टी के मामले में, और सबसे अच्छा परफॉर्मेंस तमिलनाडु ने दिया है। इसमें हम बहुत सारे पैरामीटर देखते हैं, जैसे कि फूड टेस्टिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर कितना अच्छा है, सर्वेलेंस कितनी अच्छी है, कैपेसिटी बिल्डिंग, कंज्यूमर एम्पावरमेंट, तो बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं। पहला फूड सेफ्टी इंडेक्स आया था 2018 में और ये चौथा है। हम वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे भी मनाते हैं 7 जून को, और इसी दिन ये इंडेक्स हमने रिलीज किया था। तो तमिलनाडु ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया इस इंडेक्स में, और ओडिशा की जो रैंक थी थोड़ा पीछे रही ओडिशा के हिसाब से, ओडिशा एट्थ नंबर पे था। अगर आपसे पूछें कि छोटे राज्यों में नंबर वन कौन था, तो गोवा, गोवा नंबर वन था छोटे राज्यों में, और यूनियन टेरिटरी में जम्मू कश्मीर नंबर वन था। ओवरऑल रैंक ओडिशा की क्या है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में? एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स को कौन देता है? एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स को भारत की सरकार जो है वो रिलीज करती है और नीति आयोग रिलीज करता है भारत सरकार की तरफ से। इसमें हम इस बारे में बात करते हैं कि एक्सपोर्ट के लिए जो तत्परता है, निर्यात तत्परता, वो सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस किस राज्य में है। तो इसमें नंबर वन कौन रहा? इसमें गुजरात ने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस दिया। इसमें ओडिशा का रैंक था थर्टींथ, तेरहवें नंबर पे था। मैं आपको रैंकिंग दिखा देता हूं। गुजरात ने टॉप किया है इसको, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ओडिशा का जो रैंक है वो तेरहवां था। ठीक है, Gujarat of course west coast पे है और ओडिशा ईस्ट कोस्ट पे है इंडिया के। इनफैक्ट अगर आप देखें रैंक वन, टू और थ्री, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, ये तीनों ही इंडिया के वेस्ट कोस्ट में है, adjacent to the Arabian Sea. वहीं ओडिशा बे ऑफ बंगाल के एडजेसेंट है, यानी कि ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया पे है।
तो ये था हमारा इंडेक्स। और इसमें एक लैंडलॉक्ड जो स्टेट है उनकी रैंकिंग अलग थी, उसमें हरियाणा नंबर वन था, हिमालयन स्टेट्स में उत्तराखंड नंबर वन था, ओवरऑल गुजरात नंबर वन था और दिल्ली यूनियन टेरिटरीज में नंबर वन था। डीआरडीओ ने अभी-अभी सक्सेसफुली टेस्ट किया अपना एक खुद का बनाया हुआ high speed expendable aerial target, जिसको अभ्यास नाम दिया है इन्होंने। ओडिशा के चांदीपुर से टेस्ट फायर किया इसे, और इसको बनाया है डीआरडीओ की एक लेबोरेटरी ने जो बेंगलोर में है, जिसका नाम है एडीई, यानी aeronautical development establishment. Aeronautical development establishment. एक और हमने मिसाइल टेस्ट फायर करी थी चांदीपुर से ही, जिसका नाम है प्रलय। इसकी रेंज कितनी है? प्रलय भी एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, तो इसकी रेंज 150 से 500 है किलोमीटर, लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम पूछिए तो 500 हो गई, तो आंसर है 500 किलोमीटर। ओडिशा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, इन्होंने अनवील किया logo fifteenth edition of FIH men's hockey world cup, जो कलिंग स्टेडियम भुवनेश्वर में ये हुआ था। तो आपको बताना है कि ये किस साल भारत में होगा। एक्चुअली क्या है ना, ये दो जगह पे होगा, एक तो भुवनेश्वर में होगा और एक राउरकेला में होगा। राउरकेला में बिरसा मुंडा इंटरनेशनल स्टेडियम, और राउरकेला वाला जो स्टेडियम है वो इंडिया का लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम होगा। तो इसका लोगो अनवील किया था और ये 2023 में होगा। मेंस हॉकी वर्ल्ड कप जो है वो भुवनेश्वर और राउरकेला में होगा, और राउरकेला में सबसे बड़ा जो स्टेडियम है वो भी बन रहा है। राउरकेला, ये राउरकेला प्लांट के लिए भी फेमस है। आपको बताना है राउरकेला कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है, तो राउरकेला जो है ये सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में आता है। राउरकेला अपने आप में कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं है, लेकिन राउरकेला सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में आता है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। ओडिशा की बहुत फेमस पर्सनैलिटी है मिहिर दास, इनकी डेथ हो गई। ये कौन से फील्ड से एसोसिएटेड थे? मिहिर दास ये ओडिया एक्टर थे। He was a great Odia actor. In fact प्रधानमंत्री मोदी ने भी ट्वीट किया था जब इनकी डेथ हुई थी। और ओडिशा की जो फिल्म इंडस्ट्री है हम उसे ऑलीवुड बोलते हैं, राइट। और इनकी जो वाइफ है वो भी संगीता दास, वो भी एक फेमस एक्टर और सिंगर थी, राइट। तो इनकी डेथ हो गई। बहुत सारी फिल्मों में इन्होंने काम किया, इनको बहुत बड़े-बड़े अवार्ड्स भी मिले थे। जैसे इनकी फिल्म है लक्ष्मी प्रतिमा 1998 में आई थी, वो बहुत फेमस थी। इस तरह की काफ़ी सारी फिल्मों में इन्होंने काम किया था। अभी अभी एक इंडेक्स आया है नीति आयोग का, state energy and climate index. Again very important index क्योंकि नीति आयोग का है। इसमें ओडिशा की रैंक क्या है? ओडिशा की जो इसमें रैंक आई है वो सिक्सटीन्थ है। यह इंडेक्स ये बताता है कि डिस्कॉम जो है यानी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, वो कितना अच्छा काम कर रही है, जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सरकारी। फिर क्लीन एनर्जी के लिए कोई राज्य क्या इनिशिएटिव्स ले रहा है, एनर्जी एफिशिएंसी की बात करते हैं हम, एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी, इन सब चीजों को लेकर ये इंडेक्स आया है। क्लाई-, ये क्लाइमेट को भी देखता है और एनर्जी को भी देखता है, रिन्यूएबल एनर्जी। तो state energy and climate index बोलते हैं इसको। टॉप किसने किया? तो ये जो इंडेक्स है इसको गुजरात ने टॉप किया ओवरऑल, और छोटे राज्यों में गोवा और यूनियन टेरिटरीज में चंडीगढ़ ने टॉप किया। ओडिशा सिक्सटींथ पोजीशन पर रहा। एक और इंडेक्स है, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आया है तो देख लेते हैं, Skoch state of governance ranking 2021। इसमें ओडिशा का क्या रैंक है? गवर्नेंस के ऊपर ये इंडेक्स है, इसमें आंध्र प्रदेश नंबर वन है, लास्ट टाइम भी आंध्र प्रदेश ही नंबर वन था, तो इसमें ओडिशा थर्ड आया है। ठीक है, ओडिशा थर्ड है, बस इतना ध्यान रख लो। आंध्र प्रदेश जो है वो इसमें नंबर वन है और वेस्ट बंगाल इसमें नंबर टू पर है। ओडिशा फूड सिक्योरिटी रिजिलियंस के लिए और वुमेन एम्पावरमेंट के लिए कौन से ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर काम करेगा? तो ओडिशा ने वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ मिलकर काम करने के लिए एग्रीमेंट किया है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर रोम में है, इटल, इटली की जो कैपिटल है वहां पर है, और ओडिशा वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ मिलकर फूड सिक्योरिटी के लिए काम करेगा। ओडिशा की जो सरकार है उन्होंने एक लैंड बैंक बनाया है, इसमें अप्रोक्सीमेट कितना एरिया है ये कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन के लिए यूज किया जाएगा। कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन क्या होता है समझिए। मान लो मुझे कोई इंडस्ट्री लगानी है जो कोल बेस्ड है, तो मैं कोशिश करूंगा कि तलचर के ज्यादा दूर ना जाऊं, क्योंकि कोल तलचर में ज्यादा होता है, तो मैं कोशिश करूंगा तलचर के आसपास लगा लूं या तलचर में ही, डिस्ट्रिक्ट में ही लगा लूं, ठीक है। लेकिन मान लो मुझे कोई ऐसी जगह पे लगानी है जहां पे पहले से पेड़ है, तो सरकार बड़ी मुश्किल से मुझे एनवायरमेंट क्लियरेंस देगी क्योंकि पेड़ काटने पड़ेंगे। तो एक कंसेप्ट आता है कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन। मान लो मुझे वहां पर इंडस्ट्री लगानी है जिसके लिए मुझे 2000 पेड़ काटने पड़ेंगे, तो ये 2000 पेड़ मैं कहीं और जाकर प्लांट कर दूं, तो इसको बोलते हैं कंपनसेट करने के लिए जब पेड़ लगाए जाते हैं तो उसको बोलते हैं कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन। अब ओडिशा में कितनी ऐसी जमीन है जो सरकार ने अपने पास रखी है, तो वो है 26,000 एकड़। 26,000 एकड़ जमीन के ऊपर सरकार कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन करेगी। इसका मतलब साफ है, दूसरी जगह से जब पेड़ काटे जाते हैं तो फिर इन 26,000 एकड़ पे उसी जितने पेड़ काटे गए हैं उतने ही यहां पर लगा दिए जाएंगे, सो that हम उसमें फॉरेस्ट कवर जो है उसे लूज ना करें। क्लियर? तो ये ध्यान रखना है आपको। अगर एकदम एग्जैक्ट नंबर आप चाहते हो तो वो है 26,500 एकड़।
छब्बीस हजार पाँच सौ एकड़, और ये 18 डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है ये टोटल जमीन 26,500 एकड़। It is in 18 districts of Odisha. ठीक है। अच्छा, इनमें 26,500 एकड़ में सबसे ज्यादा कहां पर है? इनमें जो केओंझार, जिसे केंदुझार डिस्ट्रिक्ट भी बोलते हैं, केओंझार डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज्यादा है, 10,800 एकड़ यहां पर है। यानी जितना टोटल है आप देख सकते हैं कि उसका 40% एक ही डिस्ट्रिक्ट में है, केओंझार में। ये ट्राइबल डोमिनेटेड डिस्ट्रिक्ट है केओंझार, यहां पर बहुत ज्यादा है। Is it clear? और सरकार ये कह रही है कि उनका जो टारगेट है वो ये है कि इसको बढ़ाकर 26,500 एकड़ से 50,000 एकड़ कर दिया जाए। तो ये सरकार का टारगेट है कि लैंड बैंक इनके पास 50,000 एकड़ होना चाहिए। इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूशन है जो ओडिशा में क्लस्टर डेवलपमेंट फंड के लिए 837 करोड़ ओडिशा को लोन दे रहा है? 837 करोड़ का सपोर्ट ओडिशा को कौन दे रहा है? ये दे रहा है SIDBI, small industries development bank of India. इसमें एमएसएमई क्लस्टर जो है वो बनाए जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। और बहुत सारे प्रोजेक्ट आ रहे हैं ओडिशा में, जैसे ओडिशा में जो बैम्बू पार्क हैं वो भी सरकार प्लान कर रही है। 11 वर्कर हॉस्टल बनाएगी, एमएसएमई इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए भी दो प्रोजेक्ट बन रहे हैं, 5 नए एमएसएमई पार्क बनेंगे। सिडबी के चेयरमैन हैं एस रमन, सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ में है। तो इनमें एक दो आप याद रख सकते हैं मे बी, जैसे बारगढ़ है, जो बारगढ़ में हैंडलूम क्लस्टर बन रहा है। इनफैक्ट सिडबी ने ये वहीं से स्टार्ट किया था, ये जो प्रोजेक्ट है ना, तो ये वहीं से स्टार्ट किया था बारगढ़ से, जहां पे हैंडलूम क्लस्टर है। और जो एशिया बैम्बू प्रोजेक्ट है वो पांच जगह पे, पांच डिस्ट्रिक्ट्स हैं ओडिशा के जिनमें एशिया बैम्बू प्रोजेक्ट चल रहा है, जिसको सिडबी फंड कर रहा है। ये पांच हैं, बोलंगीर, बारगढ़, संबलपुर, सोनपुर और अंगुल, यहाँ पे चल रहा है। तो इस तरह की चीजें हैं टोटल। बस आप अमाउंट याद रख लो और कौन दे रहा है वो याद रख लो, बाकी कुछ अगर स्पेशल होगा तो मैं आने वाले क्वेश्चंस में कवर कर लूंगा। ओडिशा का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसने टॉप किया है मनरेगा के इम्प्लीमेंटेशन में? मनरेगा आप जानते हैं, इसको रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री चलाता है, इसमें 100 दिन का काम गारंटेड मिलता है। तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसने 100 डेज ऑफ वर्क जो रूरल हाउस होल्ड्स को देने में जो रैंकिंग्स है मनरेगा की उसमें टॉप किया है? तो ये है Ganjam district of Odisha. Ganjam district का परफॉर्मेंस जो है वो सबसे अच्छा रहा पूरे इंडिया में, राइट। ये मैं बात कर रहा हूं फाइनेंशियल ईयर 2022 की। दूसरे नंबर पे था राजस्थान का बाड़मेर और तीसरे नंबर पे था राजस्थान का नागौर, लेकिन नंबर 1 पे था गंजम। साउथ उड़ीसा में है गंजम।
ओडिशा की जो सरकार है उन्होंने एग्रीमेंट करा है कौन सी कंपनी के साथ? For exploring green energy possibilities in the state. Green energy को प्रमोट करने के लिए, उसके पॉसिबिलिटीज को एक्सप्लोर करने के लिए भारत पेट्रोलियम के साथ पार्टनरशिप करी है। बीपीसीएल महारत्न कंपनी है, अभी 11 महारत्न कंपनी है इंडिया में, ये आप जानते हैं। तो 11 महारत्न कंपनी में से एक है भारत पेट्रोलियम। तो बीपीसीएल ने पार्टनरशिप ओडिशा सरकार के साथ की है। पद्मश्री अवार्डी बीना पानी मोहंती की डेथ हो गई, ये कौन से फील्ड से एसोसिएटेड थी? इवन प्रधानमंत्री मोदी ने भी कहा, अपना दुख अफसोस जताया जब इनकी डेथ हुई थी। तो ये ओडिया लिटरेचर में इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। So she was a Odia writer, fiction writing करती थी ये। कटक में इनकी डेथ हुई है, कटक में इनका जो घर है वहीं पर इनकी डेथ हुई थी और 85 इयर्स ओल्ड थी। 100 से ज़्यादा किताबें इन्होंने लिखी हैं। इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला हुआ था और सरल अवार्ड भी इन्हें मिला हुआ था। साहित्य अकेडमी अवार्ड कितनी लैंग्वेजेस के लिए दिया जाता है? 24 लैंग्वेजेस के लिए दिया जाता है। Birsa Munda international hockey stadium ये उड़ीसा में कहाँ पर है? ये सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है और बहुत बड़ा, 20,000 लोग जो हैं वो यहाँ पे बैठ सकते हैं। कुछ एस्टिमेट 25,000 तक कहते हैं कि 25,000 तक लोग बैठ सकते हैं, बट 20,000 के आसपास लोग यहाँ पे बैठ सकते हैं। और इसका इस्तेमाल जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप होगा उसमें भी होगा, राउरकेला में, सुंदरगढ़ में Birsa Munda international hockey stadium. इसका नाम बिरसा मुंडा के नाम पे रखा गया है। ये भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम होगा। और बिरसा मुंडा कौन थे? बिरसा मुंडा जो है एक ट्राइबल लीडर थे, बहुत बड़े स्टॉलवर्ट लीडर थे और इनका जन्म उली हतु नाम के गांव में हुआ था जो झारखंड में है। इनफैक्ट बिरसा मुंडा जी का जो जन्मदिन होता है 15 नवंबर को, उसे झारखंड अपना स्थापना दिवस मनाता है, फाउंडेशन डे मनाता है और इसे इंडियन गवर्नमेंट जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाती है। जनजातीय गौरव दिवस। और सुंदरगढ़ से बहुत बड़े-बड़े खिलाड़ी उड़ीसा के हुए हैं, जैसे दिलीप टर्की एक खिलाड़ी थे जो बाद में हैदराबाद सुल्तान्स के लिए भी खेले थे पीएचएल में, इंडियन टीम के कैप्टन भी थे। अमित रोहिदास, बीरेंद्र लाकड़ा। तो सुंदरगढ़ से बड़े-बड़े खिलाड़ी उड़ीसा ने भारत को दिए हैं। उड़ीसा का इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कितना है? अगर उड़ीसा में 1000 बच्चे पैदा होते हैं तो कितने हैं जिनकी डेथ हो जाती है? उड़ीसा का इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो है अब वो 36 है, 36 पर 1000 लाइव बर्थ्स। तो काफी ज्यादा 15 साल में कम हुआ है, ठीक है। 39 पॉइंट डिक्लाइन हुआ है, मतलब पहले कितना था? पहले था 75, तो 75 से 39 पॉइंट्स का डिक्लाइन हुआ है, अब है 36। काफी अच्छा परफॉर्मेंस है उड़ीसा का। और हाईएस्ट है इनफैक्ट हमारे कंट्री में। इतना ज्यादा डिक्लाइन 15 सालों में किसी स्टेट में नहीं हुआ। इससे पता चलता है कि उड़ीसा में जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी है प्रेगनेंसी में, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी मतलब हॉस्पिटल में डिलीवरी होनी चाहिए हमेशा, या प्राइमरी हेल्थ सेंटर वगैरह पर होनी चाहिए जिससे डॉक्टर असिस्ट कर सकें, घर में डिलीवरी नहीं होनी चाहिए, यही सरकार का एम रहता है। ओडिशा के बाद सबसे अच्छा परफॉर्मेंस जो दिया राजस्थान ने दिया। राजस्थान का जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है 2005 से 2022 के बीच में 36 पॉइंट डिक्लाइन उसमें हुआ, लेकिन ओडिशा का जो डिक्लाइन था 39 पॉइंट्स का था। ओडिशा का कौन सा पोर्ट है जिसको एक वर्ल्ड क्लास मॉडर्न पोर्ट के तौर पे डेवलप किया जाएगा और ये कैपसाइज वेसल्स को, इसको जो हैंडल करने की कैपेबिलिटी है वो बढ़ाई जाएगी। इसके लिए सरकार 3000 करोड़ रुपया खर्चा करेगी। ये पोर्ट है पैराद्वीप पोर्ट। पैराद्वीप पोर्ट एक मेजर पोर्ट है इंडिया का। वैसे इंडिया में कितने मेजर पोर्ट हैं? इंडिया में 13 मेजर पोर्ट हैं, ध्यान रखिए। बहुत सारी बुक्स में आंसर गलत दिया होता है, किसी में 12, किसी में 11, किसी में 14। इंडिया में 13 मेजर पोर्ट है। और अगर आपसे पूछें कि इंडिया का 13वां मेजर पोर्ट कौन सा बना था तो आप क्या आंसर देंगे? तो इसका आंसर है वधावन पोर्ट। ये महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र का तीसरा पोर्ट है ये मेजर। न्हावा शेवा और मुंबई के बाद, न्हावा शेवा जिसे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी बोलते हैं, मुंबई पोर्ट और फिर वधावन पोर्ट। ये 13वां मेजर पोर्ट था इंडिया का। ओडिशा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, वो पोप फ्रांसिस से मिले वेटिकन सिटी में। आपको बताना है ये कौन से कंट्री में है। वैसे तो हम वेटिकन सिटी को एक अलग कंट्री बोल देते हैं, लेकिन ये कहाँ पे है? इटली में ही है, रोम में ही है ये वेटिकन। और ये पोप फ्रांसिस जो है अर्जेंटीना के हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, नवीन पटनायक इन्हें एक पेंटिंग गिफ्ट कर रहे हैं। ये कौन सी पेंटिंग है? इसको बोलते हैं पाट चित्र पेंटिंग। ये मेनली तो उड़ीसा की है, बट वेस्ट बंगाल में भी प्रैक्टिस की जाती है कुछ जगह पे। उड़ीसा में ये पुरी, गंजम, गजपति कई डिस्ट्रिक्ट्स में ये पेंटिंग की जाती है। पाट चित्र स्टाइल ऑफ पेंटिंग बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है। कैनवस पेंटिंग होती है ये, राइट, कपड़ों के ऊपर होती है, तो क्रिएटिव मोटिव डिजाइन वगैरह वो इसमें बनाए जाते हैं। और सबसे फेमस अगर मैं इसे उड़ीसा की पेंटिंग कहूँगा पाट चित्र, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। इसमें भगवान जगन्नाथ, जो दूसरे भगवान हैं उन सब की भी पेंटिंग बनाई जाती है। और कई बार जो पाम लीफ, जिसे ताल पाटचित्र बोलते हैं, पाम लीफ के ऊपर वो भी पाटचित्र पेंटिंग उस पर भी की जाती है। तो एक पाटचित्र पेंटिंग गिफ्ट की थी नवीन पटनायक ने पोप फ्रांसिस को। इनमें से कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने नई ट्रेन सर्विस और रेलवे बिल्डिंग जो है वो इनॉग्रेट करी, जैसे खुर्दा रोड से बोलंगीर प्रोजेक्ट तक? तो ये किसने इनॉग्रेट की थी अभी अभी? ये याद रखिए, इनॉग्रेट की थी अश्विनी वैष्णव ने, जो हमारे रेलवे मिनिस्टर भी हैं, कम्युनिकेशन मिनिस्टर भी हैं, मिनिस्टर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी भी हैं। ठीक है, तो नई ट्रेन सर्विसेज हैं अभी लॉन्च हुई हैं और नई रेलवे बिल्डिंग भी लॉन्च हुई है। तो खुर्दा रोड से बलंगीर प्रोजेक्ट, ये ईस्ट कोस्ट रेलवे में आता है। इतना ही नहीं, Mahipur Naugaon road railway section, वहां पर वो भी ओपन किया है इन्होंने अभी अभी। फिर भुवनेश्वर से महीपुर तक जो ट्रेन चलती थी वो अब नुआ गांव तक एक्सटेंड कर दी गई है। इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें हैं। एग्जाम के विद रिस्पेक्ट तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बहुत सारे नए रूट्स हैं जो खोल दिए गए हैं, बस उतना आपको एक थोड़ा आइडिया ले लो, बाकी वैसे एग्जाम के विद रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा ये अभी अभी निकाली गई थी। आपको बताना है कि कौन सा दिन होता है शुक्ल पक्ष का, in the month of June और जुलाई, जब ये यात्रा निकाली जाती है। तो उड़ीसा के पुरी में आप जानते हैं कि जो जगन्नाथ टेम्पल है वहां से गुंडीचा टेम्पल तक रथ यात्रा निकलती है और फिर वापस आती है, जिसे हम बहुधा यात्रा बोलते हैं। तो उसमें भगवान जगन्नाथ, उनकी यानी कि भगवान कृष्ण का अवतार थे भगवान जगन्नाथ, और देवी सुभद्रा और उनके बड़े भाई जो थे भगवान कृष्ण के बलराम, जिन्हें हम बालभद्र बोलते हैं, तो उनकी झांकी निकाली जाती है, राइट। तो ये जो यात्रा है बहुत ज़्यादा फेमस है। ये जो दूसरा दिन होता है शुक्ल पक्ष का, उसमें निकाली जाती है। तो आंसर है second day. Is it understood? वैसे ये जो रथ होते हैं ना, इनके नाम भी होते हैं। भगवान जगन्नाथ का जो रथ होता है हम उसे नंदी घोष बोलते हैं, ठीक है, नंदी घोष। कई बार हम इसे गरुड़ ध्वज भी बोलते हैं। जो बालभद्र जी का रथ होता है हम उसे ताल ध्वज बोलते हैं, और जो सुभद्रा देवी जी का रथ होता है हम उसे पद्मा ध्वज या देव दलाना भी बोलते हैं। तो ये रथ के नाम होते हैं पद्मा ध्वज या देव दलाना, ये होता है सुभद्रा जी का रथ। बालभद्र जी का जो रथ है उसको ताल ध्वज बोलते हैं, और भगवान जगन्नाथ के रथ को हम नंदी घोष या गरुड़ा ध्वज भी बोलते हैं। Is it clear? अब उड़ीसा के बजट में दो तीन क्वेश्चन आते हैं जनरली। ये पूछ लेते हैं कि बजट कितने का था टोटल। तो जो बजट था वो था 7.2 लाख करोड़ का, और पिछले साल के कंपैरिजन में 12.6% ज्यादा था। तो टोटल बजट कितना था ये ध्यान रखिए, 7.2 लाख करोड़ का बजट इस बार पेश किया गया था। फिर बजट में इंपॉर्टेंट कुछ हाईलाइट्स हैं, जैसे इरिगेशन। इरिगेशन की बात की गई तो 2.8 लाख हेक्टेयर एग्रीकल्चर लैंड इसको इरिगेशन कवरेज मिलेगा, और सरकार मेगा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट्स पे खर्चा करेगी 10,000 करोड़ से ज्यादा, राइट। तो 2.8 lakh hectare of agriculture land इसको इरिगेशन कवरेज मिलेगा। एजुकेशन पे खर्चा कितना करेगी सरकार? 13.5%। हेल्थ केयर पे 6.8%।
एग्रीकल्चर पे 6.6, रूरल डेवलपमेंट पे 7.8, पुलिस पे 2.4, रोड्स एंड ब्रिजेस पे 7.8। तो ये है। और ओडिशा की इकोनॉमी के बारे में अगर मैं बताऊं तो ओडिशा की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो फाइनेंशियल ईयर 22 में प्रोजेक्ट की सरकार ने 10.1 परसेंट, 10.1 परसेंट। ओडिशा की जो इकोनॉमी है उसमें सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन किसका है? तो सर्विसेज सेक्टर का कंट्रीब्यूशन जो है वो 40 परसेंट और इन, जो इंडस्ट्री सेक्टर है जिसमें माइनिंग वगैरह भी इंक्लूड कर दें तो 40 परसेंट। एग्रीकल्चर का कंट्रीब्यूशन है 21 percent. Is that understood? Odisha की सरकार का सबसे ज्यादा बड़ा सोर्स रेवेन्यू का कौन सा है? तो वो है S G S T, 42 percent, 42 percent. Odisha सरकार के हिसाब से 12 नए स्टील प्लांट ओडिशा में सेटअप किए जाएंगे। अभी ओडिशा में कितने स्टील प्लांट हैं? अभी 12 और बनेंगे। अभी कितने हैं? तो ओडिशा में करंटली 51 स्टील प्लांट हैं। इनकी जो टोटल कैपेसिटी है वो 33.12 एमटीपीए है, मिलियन टन पर एनम बोलते हैं इसे। और ये जो तीन, ये जो 12 स्टील प्लांट बनेंगे नए, कहां कहां पे बनेंगे? इनमें तीन बनेंगे सुंदरगढ़ में, दो बनेंगे जजपुर में, एक बनेगा अंगुल, एक केंद्रपाड़ा, एक ढेंकनल, एक केओंझार और एक जगत सिंहपुर। ठीक है, तो ये ध्यान रखने हैं आपको। तीन सुंदरगढ़, दो जजपुर, फिर एक एक बनेंगे पांच और जगह जो मैंने बताई, तो दो और बच गए। दो की लोकेशन अभी डिसाइड नहीं हुई है। एक बहुत बड़ा प्लांट आपको बताता हूं, आर्सेलर मित्तल निप्पॉन स्टील, ये एक प्लांट लगा रहा है 24 एमटीपीए का ग्रीनफील्ड स्टील मिल, कहां पर? केंद्रपाड़ा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आर्सेलर मित्तल निप्पॉन स्टील सबसे बड़ा प्लांट ये लगा रहा है, 24 million ton per annum greenfield steel mill, steel plant है ये, महाकालपाड़ा जो केंद्रपाड़ा में है वहां पर लगाएगा। और एक बहुत बड़ा प्लांट जेएसडब्ल्यू स्टील लगा रहा है, ये कहां पर लगा रहा है? 12 मिलियन टन पर एनम इसकी कैपेसिटी होगी, ये लगेगा जगत सिंहपुर में। तो ये दो आ सकते हैं। अगर पूछें आर्सेलर मित्तल निप्पॉन स्टील कहां लगा रहा है तो आंसर है केंद्रपाड़ा, और जेएसडब्ल्यू कहां लगा रहा है तो आंसर है जगत सिंहपुर। वर्ल्ड बैंक ये लोन दे रहा है 115 मिलियन डॉलर का रिवॉर्ड प्रोग्राम। तो रिवॉर्ड प्रोग्राम कहां पे चलेगा? Rejuvenating watershed for agriculture resilience through innovative development. तो ये जो प्रोजेक्ट है कर्नाटका और ओडिशा दो जगह पे चलेगा, तो आंसर है ओडिशा और कर्नाटका। इसमें वाटरशेड मैनेजमेंट किया जाएगा जिससे हम एग्रीकल्चर रेजिलियंस को इंप्रूव कर सकें। ये छह साल लंबा प्रोजेक्ट है, इसके लिए 115 मिलियन डॉलर का जो लोन है वो वर्ल्ड बैंक दे रहा है। ठीक है, इसमें उड़ीसा को कितना मिलेगा? 49 मिलियन उड़ीसा को मिलेगा, 60 मिलियन कर्नाटका को मिलेगा और 6 मिलियन इंडियन गवर्नमेंट को मिलेगा। टोटल है 115 मिलियन। ओडिशा को कितना मिलेगा इसमें से? 49 million. National family health survey 5 के हिसाब से ओडिशा का हाईएस्ट कवरेज है कंप्लीट इम्यूनाइजेशन का इन द country. तो कितना परसेंट कवरेज है ओडिशा का? जो इम्यूनाइजेशन कवरेज है वो सबसे ज्यादा है पूरे इंडिया में, 90.5 परसेंट। 90.5 परसेंट कवरेज है इम्यूनाइजेशन का according to national family health survey. Is it understood? और ये जो इम्यूनाइजेशन की हम बात कर रहे हैं इसमें 12 डिजीज के अगेंस्ट इम्यूनाइजेशन होता है। ये 12 डिजीज कौन से हैं? जैसे tuberculosis, polio, diphtheria, jaundice, tetanus, whooping cough, brain fever, HIV, measles, pneumonia, diarrhoea, rubella, Japanese fever etcetera. 12। तो ये जो वैक्सीनेशन होता है इसमें सबसे हाईएस्ट कवरेज है। और सरकार ने इसके लिए एक प्रोग्राम भी चलाया था, मिशन इंद्रधनुष, जिसमें हम इम्यूनाइजेशन कवरेज को बढ़ाने की हमने कोशिश की। साइक्लोन आसानी ये आया अभी बे ऑफ बंगाल में, उड़ीसा को भी इसने हिट किया था। आपको बताना है ये जो नेम है साइक्लोन का आसानी, ये कौन से कंट्री ने दिया था? तो ये नाम सुझाया था श्रीलंका ने। ये नाम श्रीलंका ने सुझाया था। इनमें से कौन सा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है उड़ीसा ने जिसमें जो एलिफेंट है उनको एक्सीडेंट से बचाया जाएगा? इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? इस प्रोजेक्ट का नाम है एलिफेंट सायरन प्रोजेक्ट। इसमें सायरन टावर लगा दी जाएगी जो एलिफेंट प्रोन एरियाज हैं या जहां पे रेलवे लाइन एलिफेंट कॉरिडोर के पास हैं। तो इसमें याद रखिए जो सेंसर बेस्ड सायरन है वो बजने स्टार्ट हो जाएंगे जब भी एलिफेंट रोड क्रॉस करेंगे, जो रेल की पटरी के एक किलोमीटर दूर तक होगा तो वो सायरन बजना स्टार्ट हो जाएगा और रेड लाइट टर्न हो जाएगी। तो उससे जो हाथी हैं वो भी थोड़ा डरेंगे, उन्हें पता चलेगा कि कुछ गड़बड़ है। और मेन बात यह है कि जो रेलवे के जो पायलट हैं उन्हें भी पता चल जाएगा कि हाथी आसपास हैं, तो वो अपनी स्पीड कम कर लेंगे और उनको बचाने की कोशिश की जाएगी। एक्चुअली ये अभी-अभी जो धनकनाल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने स्टार्ट करा है ये एलिफेंट सायरन प्रोजेक्ट। ठीक है, तो ये जो सायरन टावर है ये कहाँ लगेगी? नेशनल हाईवे 55 वहां पर लगेगी। सेंसर भी होगा इसमें और एक सायरन मशीन भी होगी। इससे एलिफेंट मैन कंफ्लिक्ट जो है वो कम होगी।
ओडिशा की क्या रैंक है among the highest bamboo bearing area in India? India state of forest report आई है अभी अभी, ये काफी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। भारत में बैम्बू सबसे ज्यादा कहाँ होता है? एरिया वाइज अगर मैं बात करूं तो नंबर वन पे है मध्य प्रदेश, यहाँ पर 1.84 मिलियन हेक्टेयर जमीन पे बैम्बू है। दूसरे नंबर पे अरुणाचल प्रदेश है, तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र और ओडिशा चौथे नंबर पे है। ओडिशा में 1.12 मिलियन हेक्टेयर जमीन पे बैम्बू की खेती होती है। Is that clear? मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये देखिए ओडिशा। तो ओडिशा में कितनी जगह है जहाँ पे बैम्बू की कल्टीवेशन होती है? 1.12 मिलियन हेक्टेयर। और इंडिया में फोर्थ नंबर पे आता है। पहले नंबर पे है मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पे है अरुणाचल प्रदेश, तीसरे नंबर पे है महाराष्ट्र और चौथे नंबर पे है Odisha. India state of forest report के हिसाब से ओडिशा में फॉरेस्ट कवर कितना है? Again it's a super important question. Odisha में कितना फॉरेस्ट कवर है? 33.5%। क्या ये सफिशिएंट है? हाँ, ये सफिशिएंट है। वन थर्ड फॉरेस्ट कवर होना चाहिए तो 33.33% होना चाहिए, तो ओडिशा के पास उससे ज्यादा है थोड़ा सा, तो यस इट इज सफिशिएंट। ठीक है, और इंडिया में अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा कहां पर है? सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर, देखो अब दो तरह से आप देख सकते हो, एक तो आप एरिया वाइज देख सकते हो, एरिया वाइज मध्य प्रदेश में है और परसेंटेज वाइज मिजोरम में। मिजोरम का 84.53% फॉरेस्ट है। पूरे मिजोरम में जितनी भी जमीन है 84.53% फॉरेस्ट है। ठीक है, और मध्य प्रदेश में एरिया सबसे ज्यादा अंडर फॉरेस्ट है। तो मध्य प्रदेश अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए फॉरेस्ट कवर इंडिया में सबसे ज्यादा कहाँ है, तो आंसर है मध्य प्रदेश। अगर पूछे percentage wise as a forest cover as a percentage of the total area सबसे ज्यादा कहाँ है, तो आंसर है मिजोरम। और दोनों में सेकंड अरुणाचल प्रदेश है। तो हाईएस्ट फॉरेस्ट कवर इंडिया में मध्य प्रदेश के बाद अरुणाचल प्रदेश में सेकंड नंबर पे है और परसेंटेज वाइज मिजोरम के बाद अरुणाचल प्रदेश में है 79.33% अरुणाचल प्रदेश का फॉरेस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है। संसद आदर्श ग्राम योजना ये चलती है भारत में, इसमें जो एमपी हैं हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उनको एनकरेज किया जाता है कि वो जो गांव हैं उन्हें गोद लें, उन्हें अडॉप्ट करें और उनको मॉडल विलेजेस बनाने में हेल्प करें। तो जो टॉप 25 विलेजेस सिलेक्ट किए गए हैं मॉडल विलेजेस इंडिया से, उनमें उड़ीसा के कितने विलेजेस हैं? इनमें याद रखिए जो 25 टॉप विलेजेस हैं इंडिया के, उनमें 19 विलेजेस तो तेलंगाना के ही हैं, ओडिशा का सिर्फ एक है। और वो विलेज कौन सा है? उस विलेज का नाम है Rasanga village. Rasanga village Nayagarh district जो है ओडिशा में, वहां का है। तो आंसर है वन विलेज। यहाँ पे आपको दिखा देता हूं, तो ये रैंकिंग आई है यहाँ पे, पूरे इंडिया की नंबर वन रैंक है तेलंगाना से। ये विलेज है गुम्माडा वैली जो रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट में आता है। और यहाँ पे देख सकते हैं इंडिया का ट्वेंटी सेकेंड बेस्ट मॉडल विलेज जो है संसद आदर्श ग्राम योजना के तहत Rasanga in Nayagarh, it is rank 22 and it is the only one in top 25। India innovation index आया है अभी अभी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये नीति आयोग ने दिया है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स। तो इसमें ओडिशा का रैंक क्या है? ये तीसरी बार आया है और तीनों बार कर्नाटका ने टॉप किया है। ओडिशा का जो रैंक है वो है सिक्सटीन्थ और कर्नाटका का रैंक नंबर वन है। मैं आपको रैंकिंग दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखिए कर्नाटका का रैंक नंबर वन है बड़े राज्यों में, छोटे राज्यों में मणिपुर और यूनियन टेरिटरी में चंडीगढ़ नंबर वन है। यहाँ पे ओडिशा का जो रैंक है वो है सिक्सटीन। भारत का पहला स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर ये ओडिशा में सेटअप किया जा रहा है। कहां पर ये सेटअप किया जा रहा है? ओडिशा में भुवनेश्वर में। इसको सेटअप करने में नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और स्किल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट हेल्प करेंगे। इसमें यूथ को ट्रेन किया जाएगा, उन्हें स्किल डेवलप किया जाएगा। ओडिशा ने अभी अभी पखाल दिवस मनाया। पखाल ये राइस वाटर आप देख सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेपल फूड है ओडिशा का, तो इसके लिए मनाया जाता है। ये कब मनाया जाता है? ये ट्रेडिशनल फूड है, इसको प्रमोट करने के लिए ये दिन 20 मार्च को मनाया जाता है। ये दिन 2015 में पहली बार मनाया गया था और इसको भगवान जगन्नाथ का जो मंदिर है वहां पे डीटी को भी ऑफर किया जाता है, पखाल को, राइट। जब पहले श्रृंगार होता है उसके बाद फिर ये पखाल ऑफर किया जाता है डीटी को। नारी शक्ति पुरस्कार ओडिशा से किसे मिला फॉर द ईयर 2021? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 2020 और 2021 टोटल 29 वुमेन का अवार्ड दिए ये, और 2021 के लिए ओडिशा की एक वुमेन है भुवनेश्वर से श्रुति मोहपात्रा, इन्हें दिया गया क्योंकि दिव्यांग लोगों को एम्पावर करने में इन्होंने काफी ज्यादा कंट्रीब्यूट किया है। तो आंसर है Shruti Mohapatra. Solid fuel ducted ramjet booster ये डीआरडीओ ने डेवलप किया है, इसको टेस्ट फायर किया था चांदीपुर से। आपको बताना है इसकी रेंज कितनी है। इसकी जो रेंज है वो 350 किलोमीटर है, तो आंसर है ऑप्शन डी। ये एरियल थ्रेट्स को इंटरसेप्ट करके उन्हें खत्म कर सकता है। ठीक है, solid duct solid fuel ducted ramjet booster, इसको डेवलप किसने किया है? इसको डेवलप किया है डीआरडीएल, जो लेबोरेटरी है हैदराबाद में डीआरडीओ की, उसने इसको डेवलप किया है। मेनली आरसीआई इमारत, रिसर्च सेंटर इमारत हैदराबाद और high energy material research laboratory Pune, इन्होंने भी सपोर्ट किया है, लेकिन मेनली डीआरडीएल हैदराबाद ने इसको डेवलप किया है।
ओडिशा में ग्रिड डिपेंडेंसी से शिफ्ट हम कर रहे हैं, अब ग्रीन एनर्जी की तरफ जा रहे हैं, तो इसके लिए जो पहला मॉडल टाउन बनेगा वो कौन सा बनेगा जो ग्रिड डिपेंडेंसी से ग्रीन एनर्जी की तरफ जाएगा? तो ये होगा कोणार्क। तो आंसर है कोणार्क। कोणार्क पूरी तरह से ट्रांजिशन कर जाएगा from a model town to a green energy based town. ठीक है, यहाँ पे कोणार्क सन टेम्पल भी है जो तेरहवीं शताब्दी में बनवाया था राजा नरसिंह देव वन ने, राइट। तो ये भी क्वेश्चन आता है कि कोणार्क टेम्पल किसने बनवाया था? पुरी में है कोणार्क सन टेम्पल, तो इसको राजा नरसिंह देव वन ने बनवाया था। ओडिशा फाउंडेशन डे उत्कल दिवस ये कब मनाया जाता है? तो ये एक अप्रैल को मनाया जाता है, एक अप्रैल को। तो ये ध्यान रखना है आपको, एटी सेवेंथ फाउंडेशन डे था जो मनाया गया था एक अप्रैल को, उत्कल दिवस हम इसे बोलते हैं। प्रोजेक्ट बन सखी बैंक सखी ये ओडिशा में किसने शुरू किया है? प्रोजेक्ट बैंक सखी है क्या? प्रोजेक्ट जो बैंक सखी है बेसिकली हम इसमें जो बैंक ऑफ महाराष्ट्र है उसने शुरू किया है। इसमें bank Sakhi door to door जो बैंकिंग प्रोवाइड की जाएगी, बैंक अकाउंट खोलने के लिए बैंक ऑफ महाराष्ट्र आपके घर पे आके बैंक खुलवाएगा अकाउंट उसमें, तो आपकी जो बैंकिंग नीड्स हैं वो आपको आपके द्वार पर दी जाएंगी, राइट। तो ये है प्रोजेक्ट बैंक सखी। इसके लिए उन्होंने महाग्राम और सुनिवेश इंडिया फाइनेंस सर्विसेज के साथ भी टाई अप किया है बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने। ये ऑनलाइन बैंक अकाउंट ओपनिंग के लिए स्टार्ट करा है। इसमें डोर स्टेप और हैसल फ्री एक्सेस मिलेगा पीपल ऑफ ओडिशा को फॉर ओपनिंग बैंक अकाउंट्स। इसका नाम है बैंक सखी। जो अभी अभी थर्ड नेशनल वाटर अवार्ड्स हुए थे, तो उसमें आपको यह बताना है कि वो बेस्ट स्टेट कैटेगरी में किसने जीते नेशनल वाटर अवार्ड्स। तो इस बार उसमें जो ओवरऑल विनर था वो था उत्तर प्रदेश। अभी अभी जो बिंदु सागर लेक है उड़ीसा में, उसको क्लीन करने के लिए कौन सा इनिशिएटिव शुरू किया गया? तो याद रखिए ये नवीन पटनायक और धर्मेंद्र प्रधान दोनों ने मिलकर लॉन्च किया। इसका नाम है clean Bindu Sagar initiative. Clean Bindu Sagar initiative. Bindu Sagar एक बहुत पुराना लेक है, बहुत इंपॉर्टेंट लेक है, और इसको क्लीन करने के लिए क्लीन बिंदु सागर इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है। इसमें Indian Oil Corporation CSR funds के थ्रू पैसा दे रहा है इसको क्लीन करने के लिए, राइट। तो ये ध्यान रखना है आपको। बिंदु सागर लेक, बिंदु सागर लेक कहां पर है? भुवनेश्वर में है।
Odisha open super hundred badminton tournament ये ओडिशा में कहां पर हुआ था और ये किसने जीता? ओडिशा ओपन टूर्नामेंट, तो ये जीता उन्नति हुड्डा ने और किरण जॉर्ज ने। किरण जॉर्ज ने मेंस कैटेगरी में, उन्नति हुड्डा ने वुमेन्स कैटेगरी में, दोनों ने जीता और ये टूर्नामेंट हुआ था कटक में। सो आंसर है कटक। जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम में कटक में ये हुआ था। अभी अभी ओडिशा से कौन है जिन्हें पद्म भूषण दिया गया 2022 में for her contribution to literature and education field? Padma Bhushan, Padma Bhushan मिला प्रतिभा रे को। प्रतिभा रे, प्रतिभा रे जो हैं इन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड भी मिला हुआ है, मूर्ति देवी अवार्ड भी मिला हुआ है। बहुत जानी मानी ओडिया लैंग्वेज की नॉवेलिस्ट हैं, ऑथर हैं। और ओडिशा से कितने लोग हैं जिन्हें पद्मश्री मिला 2022 में? तो छह लोगों को मिला। श्रीमद बाबा बलिया सोशल वर्क के लिए, आदित्य प्रसाद दास साइंस इंजीनियरिंग के लिए, श्यामा श्यामा मनी देवी आर्ट के फील्ड में, Pramod Bhagat sports, Narsingh Prasad Guru literature education और गुरु प्रसाद मोहपात्रा सिविल सर्विस। तो छह लोगों को पद्मश्री मिला ओडिशा से। जो अभी रैंकिंग ऑफ स्टेट्स आई है on support to startup ecosystem, यानी स्टार्टअप इकोसिस्टम्स को सपोर्ट करने के मामले में भारत का कौन सा राज्य कितना अच्छा है, तो ओडिशा किस कैटेगरी में रहा? तो चार पांच कैटेगरी अलग अलग है इसमें, एक best performer, top performer, leader, aspiring leader और एमर्जिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम। तो बेस्ट परफॉर्मर था इसमें गुजरात और कर्नाटका, ओडिशा रहा इसमें टॉप परफॉर्मर कैटेगरी में, तो आंसर है टॉप परफॉर्मर, यानी सेकंड बेस्ट कैटेगरी है ये बेस्ट परफॉर्मर के बाद। इसमें केरला, महाराष्ट्र, ओडिशा और तेलंगाना थे, लेकिन जो बेस्ट परफॉर्मर थे वो कौन थे? वो थे गुजरात और कर्नाटका। ओडिशा की जो नेस्दा रैंकिंग है उसमें ग्रुप बी स्टेट्स में ओडिशा की क्या रैंक रही, ये रैंकिंग बताती है कि आप national e governance service delivery में कितना आगे हो, आपके सर्विस पोर्टल वगैरह कितने अच्छे हैं, वो सब ये आपको बताती है। तो मैं आपको रैंकिंग दिखा देता हूं। Ranking of state union territory service portal, इसमें ओडिशा को ग्रुप बी स्टेट्स में रखा था और इसमें ओडिशा का रैंक था नंबर फोर। इसमें राजस्थान ने टॉप किया, ग्रुप ए में पंजाब ने टॉप किया, छोटे राज्यों में मेघालय और यूनियन टेरिटरी में जम्मू कश्मीर ने टॉप किया। तो इसका आंसर है फोर्थ। और ये इंडेक्स दिया किसने है, नेस्दा वाला? ये दिया है डीएआरपीजी ने, department of administrative reforms and public grievances, जिन्होंने पिछले साल गुड गवर्नेंस इंडेक्स भी दिया था। अभी अभी पहले ट्राइबल मिनिस्टर कौन थे ओडिशा के जिनकी डेथ अभी अभी हो गई? क्या नाम था इनका? इनका नाम था हेमनंदा बिस्वाल। हेमनंद बिस्वाल ये पहले ट्राइबल चीफ मिनिस्टर थे ओडिशा के।
और ये कब से कब तक थे चीफ मिनिस्टर? 1989 से 1990, बहुत कम समय के लिए थे, तीन महीने के लिए। और फिर दोबारा 1999 से 2000, अगेन अब भी तीन महीनों के लिए। तो टोटल लगभग छह महीनों के लिए थे। ये पहले ट्राइबल चीफ मिनिस्टर थे ओडिशा के, इनकी डेथ हो गई। ओडिशा के जो सीएम हैं उन्होंने न्यूज़पेपर हॉकर्स के लिए सोशल सिक्योरिटी स्कीम स्टार्ट करी है। ओडिशा भारत का पहला राज्य है जिसमें न्यूज़पेपर हॉकर्स के लिए ये स्कीम स्टार्ट की गई है। ठीक है, तो क्या है ये scheme? Death due to accident पे मिलेंगे दो लाख, नेचुरल डेथ पे एक लाख, परमानेंट डिसेबिलिटी पे 1.5 लाख, परमानेंट डिसेबिलिटी अगर ड्यू टू एक्सीडेंट हो, पार्शियल डिसेबिलिटी यानी लॉस ऑफ बोथ लिम्स पे अस्सी हजार, partial disability loss of one limb पे चालीस हजार, और इस तरह से आप पूरा टेबल देख सकते हैं इसमें। और ये पैसा चीफ मिनिस्टर्स रिलीफ फंड से दिया जाएगा। तो न्यूज़पेपर हॉकर उनके लिए सोशल सिक्योरिटी नेट प्रोवाइड किया गया है। Industrial promotion and investment corporation of Odisha ने एमओयू साइन करा है कौन सी कंपनी के साथ? ये दोनों मिलकर ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन अमोनिया और रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में म्यूचुअल कोऑपरेशन करेंगे। तो इन्होंने पार्टनरशिप करी है गेल के साथ, gas authority of India limited, जो कि अगेन एक महारत्न कंपनी है। ओडिशा का पहला जिला कौन सा है जो चाइल्ड मैरिज फ्री डिस्ट्रिक्ट बना है? ये ओडिशा का पहला चाइल्ड मैरिज फ्री डिस्ट्रिक्ट है, इसका नाम है Ganjam, Ganjam district, right. Actually क्या है, गंजम डिस्ट्रिक्ट ने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया था जिसका नाम है निर्भया कढ़ी, यानी फियरलेस बड। तो इसमें जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस वगैरह हैं उनमें उनको भी डायरेक्ट किया गया था कि अगर 12 से 18 साल की कोई लड़की है और अगर वो एब्सेंट होती है तो तुरंत इन्फॉर्म करो। अगर वो पाँच दिन भी लगातार एब्सेंट हो जाती है स्कूल में तो तुरंत इन्फॉर्म करो। और एक चाइल्ड मैरिज रोकने के लिए उन्हें इंसेंटिवाइज भी किया गया था, राइट। तो एक लाख टीनेजर्स जो हैं उनकी काउंसलिंग भी की गई थी। और अगर आप इन्फॉर्म करते हो किसी चाइल्ड मैरिज के बारे में तो पाँच हजार रुपये का इनाम भी आपको मिलेगा। अब तो खैर एज लड़कियों की मैरिजेबल एज बढ़ा के 21 कर दी है, लेकिन उस समय 18 थी। तो निर्भया कढ़ी योजना स्टार्ट की थी गंजम डिस्ट्रिक्ट ने और ये पहला चाइल्ड मैरिज फ्री डिस्ट्रिक्ट बना ओडिशा का। अभी अभी असुरगढ़ फोर्ट सेटलमेंट ये न्यूज में थी, ये कहाँ पे है? यहाँ पे actually radio carbon dating technique की गई थी। तो असुरगढ़ फोर्ट जो है ये कालाहांडी में है, तो आंसर है कालाहांडी। और इससे ये पता चला कि ये जो फोर्ट है ये नाइन्थ सेंचुरी बीसी यानी आयरन एज के समय का है। पहले ये माना जाता था कि ओडिशा का जो सबसे पुराना फोर्ट था वो था शिशुपालगढ़ फोर्ट, शिशुपालगढ़ फोर्ट को पहले सबसे पुराना माना जाता था, लेकिन अब ये प्रूव हो गया है कार्बन डेटिंग टेक्निक से कि शिशुपालगढ़ फोर्ट से भी दो से ढाई हजार या ढाई हजार से छब्बीस सौ साल पुराना है असुरगढ़ फोर्ट। ये क्लियर है आपको? तो ये ध्यान रखना है आपको कि ये नाइन्थ सेंचुरी बीसी से फोर्थ सेंचुरी बीसी का जो आयरन एज का समय है उस समय का है ये फोर्ट। आयरन एज समय का फोर्ट है असुरगढ़ फोर्ट। ये कालाहांडी में है और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें से कौन सा फॉरेस्ट है उड़ीसा का जो ओनली फॉरेस्ट है जिसको सीआरपीएफ के जवान गार्ड करते हैं? तो इसको एशिया का लार्जेस्ट टीक और साल फॉरेस्ट बोलते हैं। ये है बारबरा फॉरेस्ट। ये एकमात्र फॉरेस्ट है इंडिया का जिसे सीआरपीएफ के जवान प्रोटेक्ट करते हैं। ठीक है, ये फॉरेस्ट ओडिशा के तीन डिस्ट्रिक्ट्स में फैला हुआ है, खुर्दा, नयागढ़ और गंजम। टिम्बर माफिया से प्रोटेक्ट करने के लिए सीआरपीएफ जो है वो इसको प्रोटेक्ट करती है। कोई डाउट इसमें? बारबरा फॉरेस्ट चिल्का लेक के बहुत पास है और इसका नाम एक ब्रिटिश, ब्रिटिश वुमेन है बारबरा, जिसको एक टाइगर ने किल कर दिया था, मार दिया था, उसके नाम पे इसको बारबरा फॉरेस्ट बोलते हैं। कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ओडिशा की जहां पे पहला एनिमल ओवरपास बना है ऑन अ रेलवे ट्रैक? आप यहां पे देख सकते हैं इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बीच में से रेल, रेलवे लाइन जाती है, तो डर रहता है कि जानवर रेल से ना टकरा जाएं, तो जानवरों के पास होने के लिए एक ऊपर ओवरपास जो ओवर ब्रिज है वो बना है। तो ये कहाँ पे बना है? ये बना है कपिलाश वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। कपिलाश वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूरे ओडिशा की पहली है जहां पे एक ओवर पास बना है। ठीक है, ये कहां पे है ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी? ये धन कनाल में है, धन कनाल डिस्ट्रिक्ट में है। ये 100 मीटर लॉन्ग पाथवे है और यहां से आसानी से अब वाइल्ड लाइफ पास हो सकती है। अभी फेमस ओडिया सिंगर और कंपोजर प्रफुल्ल कर की डेथ हो गई। इन्हें पद्मश्री मिला था किस साल में? इन्हें पद्मश्री, ये पुरी में इनका जन्म हुआ था और काफी famous singer, song writer, author और कॉलमनिस्ट थे प्रफुल्ल कर। ठीक है, और इन्हें 2015 में पद्मश्री मिला था। ओडिशा का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसको फर्स्ट प्राइज मिला है स्टेट लेवल पे? इन्होंने long lasting insecticidal net distribution जो है उसको डॉक्यूमेंटेशन उसका किया टू कर्ब मलेरिया। इंडिया में सबसे ज्यादा मलेरिया के केसेस ओडिशा में आते हैं। 50% केसेस इंडिया में जितने भी हैं वो ओडिशा से आते हैं। तो मलेरिया को कंट्रोल करने के लिए इन्होंने long lasting insecticidal net distribution को डॉक्यूमेंट किया तो इसमें फर्स्ट प्राइज मिला सुंदरगढ़ को। तो आंसर है Sundargarh district. World malaria day 25 अप्रैल को मनाया गया और उसी दिन ये फर्स्ट प्राइज सुंदरगढ़ को मिला था। अभी अभी ओडिशा का रायबानिया फोर्ट न्यूज में आया था, आपको बताना है ये कहां पर है रायबानिया फोर्ट। रायबानिया फोर्ट एक ग्रुप है एंशिएंट फोर्ट्स का, ये बालासोर में है। तो आंसर है बालासोर। और बहुत बड़े मिडेवल फोर्ट्स इन्हें माना जाता है ईस्टर्न इंडिया के। ये जब नरसिंह देव वन का रूल था, ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी, जो डायनेस्टी रूलर थे, गंगा डायनेस्टी के रूलर, तो उनके समय में ये फोर्ट बना था। तो ये अभी अभी न्यूज़ में आया था रिसेंटली, तो इस पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं ये कहाँ पर है। ओडिशा के क्रिकेट खिलाड़ी शुभ्रांशु सेनापति, इस बार कौन सी आईपीएल टीम ने इन्हें ऑक्शन में बाय किया था? ओडिशा के क्रिकेट खिलाड़ी शुभ्रांशु सेनापति जो हैं, चेन्नई सुपर किंग्स ने इन्हें अपने बेस प्राइस 20 लाख में बाय किया था आईपीएल 2022 के लिए, राइट। रणजी ट्रॉफी इन्होंने ओडिशा के लिए काफी खेला है और काफी प्रोलिफिक खिलाड़ी रहे हैं ये। आगे बढ़ते हैं। रिनाउंड ऑर्निथोलॉजिस्ट, ऑर्निथोलॉजिस्ट मतलब होता है जो पक्षियों को स्टडी करता है, बर्ड साइंटिस्ट। साहेब उदय नारायण देव का निधन हो गया। ये 3 टाइम एमएलए थे मोहन असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से। ये ओडिशा में कौन से डिस्ट्रिक्ट में आती है? मोहन जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये गजपति डिस्ट्रिक्ट में आती है। गजपति 1974, 1977 और 1980 तीन बार ये जो इलेक्ट किए गए थे वहां से। एक और इंपॉर्टेंट बात, इनकी जो पक्षियों के ऊपर स्टडी है जिसको बोलते हैं विहंग संहिता, ये अभी अभी रिलीज की गई थी। रोशनी सिंह देव, इनका निधन हो गया, ये भी फॉर्मर एमएलए, इनकी डेथ हो गई। और दो बार लगातार ये कोकसारा सीट जो है कालाहांडी, वहां से एमएलए का चुनाव जीती थी 1995 और से लेकर 2004 तक ये एमएलए थी। कोकसारा सीट कालाहांडी से इनकी डेथ हो गई। वीरेंद्र लाकड़ा, आपको बताना है ये कौन सा स्पोर्ट खेलते हैं, इन्हें डीएसपी प्रमोट किया गया है अभी। तो ये former Indian hockey vice captain है वीरेंद्र लाकड़ा, तो आंसर है हॉकी। इन्होंने डीएसपी ज्वाइन किया है, जो उड़ीसा स्टेट पुलिस हेडक्वार्टर है कटक में, वहां पर इन्होंने डीएसपी ज्वाइन किया है एज अ डीएसपी। और इनका जन्म सुंदरगढ़ में हुआ था, तो ये सुंदरगढ़ से हैं। 2012 लंदन ओलंपिक्स में इन्होंने हॉकी टीम में रिप्रेजेंट किया था और टोक्यो में ये वाइस कैप्टन थे उस टीम के जिसने 41 इयर्स के बाद ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इन्होंने हॉकी से रिटायरमेंट ले लिया था ओलंपिक्स के बाद।
ओडिशा का कौन सा सिटी है जो ईट स्मार्ट सिटीज चैलेंज ये ministry of housing urban affair ने करवाया था, उसमें 11 विनर्स थे, उनमें से एक है ये। ये कौन कौन सा है, किसकी बात हो रही है? तो ये है Rourkela. Eat smart cities challenge में 11 विनर्स हैं, उनमें से एक है राउरकेला। इसके अलावा चंडीगढ़, इंदौर, जम्मू, जबलपुर, पणजी, राजकोट, सागर, सूरत, टुमाकुरु और उज्जैन है और राउरकेला है। कौन सा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल है उड़ीसा का जिसे फर्स्ट प्राइज मिला है कायाकल्प अवार्ड? कायाकल्प अवार्ड क्या होता है? कायाकल्प अवार्ड मतलब होता है आप जो सरकारी अस्पताल हैं आप उनको तब्दील करो, मॉडर्नाइज करो, उनका पूरी तरह से कायाकल्प करो, ट्रांसफॉर्म करो। तो उसमें जो मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल है उसे मिला है first prize in the Kayakalp awards. Malkangiri एक नक्सलाइट अफेक्टेड एरिया भी है। अल्टीमेट खो खो लीग में ओडिशा स्टेट की जो टीम है उसका क्या नाम है? इसका नाम रखा गया है ओडिशा जगरनॉट्स। ओडिशा जगरनॉट्स जो टीम है ये खेलेगी अल्टीमेट खो खो लीग चैलेंज में। अभी अभी ओडिशा से किसने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया है? ये ऑलरेडी तीन बड़ी बड़ी पीक स्केल कर चुके हैं नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और अफ्रीका में। अब इन्होंने माउंट एवरेस्ट को भी स्केल किया है। इनका नाम है सिद्धार्थ राउतरे। ये एक पॉलिटिशियन है सुरेश कुमार राउतरे, उनके बेटे हैं। तलचर फर्टिलाइजर लिमिटेड प्लांट ये डेवलप किया जा रहा है उड़ीसा में, कहां पर, किस डिस्ट्रिक्ट में? ये अंगुल डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है और इसमें कई सारी कंपनियों का हिस्सा है, जैसे GAIL, RCF, Coal India Limited वगैरह, उन सब का हिस्सा है। अभी अभी साहित्य अकेडमी अवार्ड किसे मिला है? उड़िया लैंग्वेज के लिए। 24 लैंग्वेजेस के लिए दिया जाता है। 22 तो वो हैं जो हमारे 8 स्केड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में है और दो और हैं। ये दो कौन सी हैं और? राजस्थानी और इंग्लिश, तो टोटल हो गई 24। ओडिया के लिए मिला है ये ऋषिकेश मलिक को, तो आंसर है ऑप्शन ए, साहित्य अकेडमी अवार्ड। अगर पूछें साहित्य अकेडमी अवार्ड, तो साहित्य अकेडमी दो तरह के अवार्ड और होते हैं। एक होता है साहित्य अकेडमी युवा पुरस्कार, वो किसे मिला है ओडिया के लिए? वो मिला है देवव्रत दास को। और बाल साहित्य पुरस्कार भी होता है, वो मिला है दिगराज ब्रह्मा को ओडिया के लिए। तो ये नाम मैंने दोनों लिख दिए हैं, साहित्य अकेडमी युवा पुरस्कार देवव्रत दास और बाल साहित्य पुरस्कार दिगराज ब्रह्मा। ओडिशा की क्या रैंक है इंडिया स्किल्स नेशनल कंपटीशन में? इंडिया स्किल्स नेशनल कंपटीशन तो मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप ने करवाया था, इसमें ओडिशा ने टॉप किया है। ओडिशा ने 10 गोल्ड, 18 सिल्वर और 9 ब्रॉन्ज मेडल जीतकर इसमें टॉप किया है। महाराष्ट्र थर्ड था, केरला सेकंड था। ठीक है, महाराष्ट्र इसमें थर्ड था और केरला जो है वो इसमें सेकंड था। यहाँ पे आप जो रैंकिंग है वो देख सकते हैं, ओडिशा ने इसमें टॉप किया है।
मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें क्या है, अगर ओडिशा के जो इंटीरियर के इलाके हैं या ट्राइबल इलाके हैं वहां पे डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं है, तो एयरलिफ्ट करके उन्हें शहर लाया जाएगा। तो मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा योजना कहां से शुरू करी? ये बीजू पटनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भुवनेश्वर से स्टार्ट करी। अभी ये चार डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट की गई है, मलकानगिरी, नबरंगपुर, नुआपाड़ा और कालाहांडी। अगेन ये ट्राइबल जो डिस्ट्रिक्ट है इनमें यहाँ पे बहुत सारी स्पेशलिस्ट वगैरह नहीं है, तो इन डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर में स्पेशलिस्ट डॉक्टर होंगे जिन्हें एयरलिफ्ट करके वहां पहुंचा दिया जाएगा या पेशेंट्स को एयरलिफ्ट करके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में लाया जाएगा। ये पूरी तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस होगी। क्लियर? तो ये है मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा। धर्मपाद अवार्ड ओडिशा ललित कला अकेडमी ने किसे दिया है? ये अवार्ड जो मिला है मशहूर पेंटर ललित मोहन पटनायक को मिला है, तो आंसर है ऑप्शन डी। ओडिशा ललित कला अकेडमी के द्वारा इसमें पांच लाख रुपए का अवार्ड मिलता है, एक साइटेशन और एक शॉल मिलता है। और ओडिशा ललित अकेडमी, ललित कला अकेडमी ने यह अवार्ड उन्हें दिया है। आगे बढ़ते हैं। Indian Grand Prix athletics three and four ये कौन से सिटी में ओडिशा के हुआ था? इसका आयोजन भुवनेश्वर में किया गया था, Indian Grand Prix athletics three and four का। और पहले ये मदुरई में होना था तमिलनाडु में, फिर बाद में भुवनेश्वर में इसका आयोजन हुआ था। ओडिशा के कितने डिस्ट्रिक्ट हैं जो आज़ादी से अंत्योदय तक में जो कैंपेन चला उसमें सिलेक्ट किए गए थे? तो ओडिशा के जो हैं, मतलब 75 डिस्ट्रिक्ट थे पूरे इंडिया से, उसमें ओडिशा के ये पांच हैं। कोरापुट, यहाँ के फ्रीडम फाइटर थे लक्ष्मण नायक, मयूरभंज के थे कंका कालिया, सुंदरगढ़ से निर्मल मुंडा, केओंझार से धरानिधर नायक और संबलपुर से चंद्रशेखर बेहेरा और वीर सुंदर साई। ठीक है, इनफैक्ट वीर सुरेंद्र साई जो राउरकेला एयरपोर्ट है उसका नाम वीर सुरेंद्र साई एयरपोर्ट भी रखा गया है। तो ये पांच थे, तो आंसर है पांच, आजादी से अंत्योदय तक। इसमें 99 फ्रीडम फाइटर्स से एसोसिएटेड 75 जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनमें हमें सरकार को काफी सारा इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करना था। पद्मश्री शांति देवी, इनकी डेथ हो गई, इन्हें लुगदी देवी भी कहा जाता था। और माओइस्ट अफेक्टेड जो एरियाज थे वहां पर पीस को रेस्टोर करने में इन्होंने काफी बड़ी भूमिका निभाई थी। इन्हें पद्मश्री मिला था 2021 में। इन्हें वॉइस ऑफ द पुअर भी कहते थे।
अब मैं बात करता हूं one district one product from Odisha. Odisha की सरकार ने सभी 30 डिस्ट्रिक्ट्स में वन प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करा है जो उस डिस्ट्रिक्ट की पहचान बनेंगे। तो ये कौन कौन से हैं, इन पे एक क्वेश्चन जरूर आ सकता है। Angul mango, fruit based product mango, Balasore fish based product, Bargarh oil seed based product groundnut, Bhadrak fish based product, Bolangir milk based product, Boudh dal processing, Cuttack milk based product, Deogarh tamarind based product, Dhenkanal milk based product, Gajapati fruit based product pineapple, Ganjam fish, Jagatsinghpur milk, Jajpur groundnut, उसके बाद Jharsuguda spices based product chilli, Kalahandi fish based product, Kandhamal haldi turmeric, Kendrapara milk, Keonjhar urad, Khordha fish, Koraput ginger, Malkangiri millet, Mayurbhanj honey, Nabarangpur maize, Nayagarh sugarcane, Nuapada millet, Puri milk, Rayagada tamarind, Sambalpur spices chilli, Subarnapur mango और सुंदरगढ़ मशरूम। तो ये है one district one product Odisha. Panchayat पुरस्कार, ई पंचायत पुरस्कार दिए गए, उसमें कैटेगरी वन में ओडिशा का क्या रैंक था? ओडिशा का कैटेगरी वन में थर्ड रैंक आया था। कर्नाटका इसमें फर्स्ट पोजीशन पे था, छत्तीसगढ़ सेकंड पे और ओडिशा और यूपी ज्वाइंट थर्ड थे। एक भारत श्रेष्ठ भारत में ओडिशा को किस स्टेट के साथ पेयर किया गया है? ओडिशा को एक भारत श्रेष्ठ भारत में महाराष्ट्र के साथ पेयर किया गया है। कल्चरल एक्सचेंज के लिए होता है ये। महाराष्ट्र के फेस्टिवल ओडिशा में और ओडिशा के महाराष्ट्र में सेलिब्रेट किए जाएंगे, जिससे कल्चरल एक्सचेंज हो सके। कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसके साथ मिलकर ओडिशा की सरकार काम कर रही है? अर्बन वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम, और जो ड्राई वेस्ट होता है उसको रिसाइकल करने के लिए तो ये काम कर रही है United Nation Development Programme UNDP के साथ, जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। Global water summit, global water summit जो हुआ था अभी अभी, उसमें वाटको यानी वाटर कॉर्पोरेशन ऑफ ओडिशा, इसे distinction of global water leader award मिला। ये global water summit Madrid Spain में हुआ था। Very important question, very very important. Odisha biodiversity board ने international day for biological diversity celebrate किया, तो आपको बताना है ये कब मनाया गया। International day for biological diversity या इसे वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे भी बोलते हैं, ये 22 मई को सेलिब्रेट किया गया था। और इस बार इसका थीम क्या था? Building a shared future for all life. और इस सेलिब्रेशन कहां पे हुआ था इसका? Institute on management of agriculture extension IMAGE, जो सिरीपुर भुवनेश्वर में है। ओडिशा से नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड के लिए किसे सिलेक्ट किया गया है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल का ही जन्मदिन हम 12 मई को मनाते हैं नर्सेज डे के रूप में। फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड जो मिला है शिबनी दास को मिला है। ये अवार्ड जनरली नर्सेज को दिया जाता है फॉर देयर एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस। ठीक है, तो ये मिला है शिबनी दास को। ओडिशा इंडिया की ओनली ऑब्जर्वेटरी जो इंडिजिनस पॉपुलेशन की हेल्थ को मैनेज करेगी, उसका सारा डेटा रखेगी, वो बना रहा है। ठीक है, इस ऑब्जर्वेटरी का नाम होगा ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी या ट्राई हॉब। पहली बार है इंडिया में कि कोई राज्य ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी बना रहा है, ट्राई हॉब इसका नाम होगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। अभी अभी बहरमपुर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कौन बनी है, और क्योंकि वुमेन बनी है तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो क्या नाम है इनका? ये गवर्नर अपॉइंट करता है गणेशी लाल, उन्होंने अपॉइंट किया है प्रोफेसर गीतांजलि दास को, तो आंसर है option D, professor Gitanjali Das. Bharat का पहला सेंसरी पार्क जो डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है उनके लिए कहां पे इनॉग्रेट किया मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने? ये किया शहीद नगर एरिया भुवनेश्वर का जो है वहां पर, तो आंसर है भुवनेश्वर, भुवनेश्वर स्मार्ट सिटी। ओडिशा का पहला लग्जरी हाउस बोट, इसका इनॉग्रेशन किया गया बारकुल चिल्का में, इसका नाम क्या है? इसका जो नाम है वो है गरुड़। ये पहला लग्जरी हाउस बोट है ओडिशा का। इससे टूरिज्म इंडस्ट्री को फायदा होगा। तो इसमें पैकेज होगा जो भीतरकनिका नेशनल पार्क, गहीरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वगैरह आपको घुमाएगा गरुड़ में। बिराज दास की डेथ हो गई, बहुत बड़े उड़िया फिल्म एक्टर थे बिराज दास। तो ये पूछ सकते हैं कि बिराज दास का निधन हो गया, इनका संबंध किस फील्ड से था? So he was actor. Rajat Kumar Kar, इन्हें पद्मश्री मिला था 2021 में फॉर लिटरेचर एंड एजुकेशन। ठीक है, तो जो डाइंग आर्ट ऑफ पाल है उनको रिवाइव करने में इनका कंट्रीब्यूशन था, इनकी भी डेथ अभी अभी हो गई। दुनिया का पहला पॉपुलेशन एस्टिमेशन किया गया फिशिंग कैट का चिल्का लेक में, तो कितनी फिशिंग कैट पाई गई? 176 फिशिंग कैट है चिल्का लेक में, और फिशिंग कैट वेस्ट बंगाल का स्टेट एनिमल है। ठीक है, वेस्ट बंगाल का स्टेट एनिमल है फिशिंग कैट, और इसका जो एस्टिमेशन है काउंटिंग किया गया था। इनका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? वल्नरेबल, वल्नरेबल। ओडिशा के कौन से डिस्ट्रिक्ट में कन्या एक्सप्रेस हेल्थ वैन चली, जिसमें जो एडोलेसेंट गर्ल्स और वुमेन है उनका अनीमिया का जो इशू है वो टैकल किया गया? तो ये चलाई गई ओडिशा में कहां पर, ये आपको बताना है। याद रखिए जो कन्या एक्सप्रेस है ये चलाई गई जजपुर में, ओडिशा के जजपुर में। अभी अभी ओडिशा लेजिस्लेटिव असेंबली का नया स्पीकर कौन बना है? क्या नाम है इनका? इनका नाम है विक्रम केशरी अरुखा, विक्रम केशरी अरुखा।
Twentieth folk fair, national tribal folk song और डांस फेस्टिवल हुआ था और तेहरवा कृषि फेयर, ये उड़ीसा में दोनों कहाँ पे आयोजित किए गए थे? ये शारदा बल्ली है पुरी में, वहां पे किए गए थे, शारदा बल्ली पुरी में। काली पे कलीरा सिनेमा, बेसिकली ये एक बुक है जो उड़ीसा के एमिनेंट फिल्म हिस्टोरियन सूर्य देव ने लिखी है। इसको बेस्ट बुक ऑन सिनेमा का अवार्ड मिला है। स्पेशल मेंशन में सिक्सटी एट्थ नेशनल फिल्म अवार्ड्स जो अनाउंस किए हमारी आईएनबी मिनिस्ट्री में। तो बुक का नाम है काली पैन कलीरा सिनेमा, ये वो बुक है जिसकी मैं बात कर रहा हूं। सो ये था हमारा उड़ीसा का बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव सात महीने के करंट अफेयर का वीडियो। कैसा लगा ये वीडियो? बहुत ज़्यादा मैंने कोशिश की जहां आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है वो भी मैं दूं, जिससे आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी बढ़े जब आप एग्जाम के लिए जाएंगे। आप महसूस करेंगे इस बात को जब क्वेश्चंस को आप करेंगे, क्वेश्चंस की जो क्वालिटी है वो इस तरह से डिज़ाइन की गई थी कि ज़्यादा से ज़्यादा आप कंटेंट को रिटेन कर सकें। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। अगेन सबके लिए फ्री है पीडीएफ, कोई चार्जेस नहीं है उसके। पीडीएफ पीपीटी दोनों शेयर किए जाते हैं, आप उसमें अपने हिसाब से वीडियो को देखकर आंसर मार्क कर सकते हैं। और मैं आपको एक बार बता दूं कि ये वीडियो उड़ीसा के सभी एग्जाम्स में यूजफुल होगा। उड़ीसा में जो टीईटी का एग्जाम होता है, उड़ीसा में जो ओपीएससी का जो भी एग्जाम वो आयोजित होते हैं, उड़ीसा सिविल सर्विसेज, उड़ीसा में लोकल जो एग्जाम होते हैं एसआई वगैरह के, सब में ये वीडियो काफ़ी यूजफुल होगा। और मैं चाहता हूँ पिछले साल की तरह इस बार भी आप मुझे वही सपोर्ट और वही प्यार, मुझे पूरी उम्मीद है इस वीडियो को देंगे। यहाँ पे मैं आपको एक छोटी सी बात यह भी बता दूं कि अगर आप मुझसे डेली करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं तो हमारी जो ऐप है study iq की, उस पर मैं डेली बहुत ही डिटेल्ड करंट अफेयर पढ़ाता हूँ, सभी एग्जाम्स के लिए हाईली रेलेवेंट, और मेरे सिलेक्शंस आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में देख सकते हैं। ये कोर्स सिर्फ नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ पर ईयर आपको पे करना है। इसके लिए अगर आप मेरे से करंट अफेयर डेली पढ़ना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं, या आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करके डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। हर रोज़ क्लास होती है उसमें, और वीकली बेस्ट 300 सीरीज और हर छः महीने बाद बेस्ट 500 और ईयरली बेस्ट 1000 सीरीज भी कवर की जाती है। सो मिलते हैं फिर आपसे हमारी study iq ऐप पर, और ये वीडियो जितना हो सके अपने उड़ीसा के जो आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर करना मत भूलना। Thank you for watching.